नमस्कार बच्चों, मैं करण Learn And Share में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो मैं लेके आया हूं आपके लिए आज एक और history का One Shot, class 12th का चैप्टर नंबर 4 विचारक, विश्वास और इमारतें। इसका एक और आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त वाला One Shot लेके आया हूं और आप इसमें लगातार मेरे साथ जुड़े रहिए ताकि आपके जो भी इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी डाउट है वो सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाए। आपके एग्जाम में इससे आपको काफ़ी सारी मदद मिलेगी। तो आप लोग मेरे साथ पूरा सहयोग कीजिए और पूरा जब तक चैप्टर चलता है, लेक्चर चलता है, तब तक आप इसके आराम से देखते रहिए और आपके अपनी नोट्स वगैरह लेके बैठिएगा और इसमें जो भी आपको दिक्कत आ रही है वो सारी दिक्कत मेरी गारंटी है दूर हो जाएगी। तो आप उसको नोट करते चलना, ठीक है। तो जो भी मैं नोट्स बता रहा हूँ वो नोट्स लिखते चलना, ठीक है। तो शुरू करते हैं हम history का चैप्टर नंबर 4 यानी विचारक, विश्वास और इमारतें। इस चैप्टर में हम लोग जानेंगे कि जो विचारक जो शब्द है वो क्या होता है, उसका क्या मतलब होता है। विश्वास आप जानते ही हो, इमारतें आप जानते ही हो, तो ये जो सब है ये भी विचारक से ही जुड़े होते हैं, ठीक है। और विचारक कौन-कौन थे उनके बारे में हम जानेंगे। प्रमुख विचारक जो थे उनसे रिलेटेड जो धर्म थे उन सब के बारे में हम लोग जानेंगे। तो शुरू करें। तो बच्चों ये देखो One Shot है, तो One Shot में आप जानते हो जब तक लेक्चर चलेगा तब तक आपको वहां पे रुकना पड़ेगा और रुकोगे तो ही आपको क्या है, आपकी जो भी प्रॉब्लम है इसमें चैप्टर में जो भी डाउट्स आ रहे हैं वो डाउट्स क्या होंगे, क्लियर होंगे। और अगर आपने कुछ मिनट देखा और वापस चले गए तो उससे आपके डाउट कंप्लीट नहीं होंगे। तो आप जो One Shot है उसमें जो आखिरी तक टिकेगा वो ही क्या है, अपने टॉपर्स की लिस्ट में आएगा। तो चलो शुरू करते हैं हम चैप्टर नंबर 4 विचारक, विश्वास और इमारतें। तो सबसे पहले हम लोग ये वर्ड जो है विचारक, इसके बारे में बात करते हैं। ये जो विचारक वर्ड है ये होता क्या है इसके बारे में जानेंगे, ठीक है। तो क्या होता है बच्चों विचारक, क्या होता है विचारक? तो विचारक का मतलब होता है, इसको इंग्लिश में हम लोग कहते हैं थिंकर्स। क्या कहते हैं? थिंकर्स। क्या कहा जाता है? थिंकर्स। थिंकर्स या विचारक। विचार को, इसको दो टुकड़ों में बांट लो आप, इसको दो टुकड़ों में बांटोगे तो क्या बनेगा, विचार प्लस कह, यानी विचार करने वाला।
कौन हो जाएगा? विचार करने वाला। इस विचारक को या थिंकर को आप दो टुकड़ों में तोड़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि विचारक क्या होता है। विचार को, विचारक को तोड़ोगे तो क्या आ जाएगा? विचार प्लस करने वाला, यानी जो विचार करता है किसी चीज पे कि ये जो वस्तु है गलत है, सही है, ये इसका प्रयोग किया जा रहा है, क्यों किया जा रहा है, इसके पीछे क्या लक्ष्य है और इसका क्या औचित्य है, तो वो सब जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं? विचारक कहलाते हैं। यानी कि विचारक को दो टुकड़ों में तोड़ोगे तो आपको इसका अर्थ जो है वो समझ में आ जाएगा। अब कुछ ऐसे भी है जो ये कहेंगे सर कि मैं तो history के लिए भी सोचता रहता हूँ कि history अच्छी है, कुछ ये कहते हैं history तो बहुत बोरिंग है, तो हम भी क्या विचारक हो गए क्या? अरे बच्चों ऐसी बात नहीं है। देखो विचारक हर कोई नहीं होता। विचारक के लिए क्या होता है कि आपको लॉजिक देना पड़ता है कि आप जैसे history के लिए कह रहे हो कि history बोरिंग है, तो उसके पीछे एक आप लॉजिक दो और उससे आप सेटिस्फाइड करो किसी को कि history हाँ बिल्कुल बोरिंग है, क्यों है, उसके पीछे क्या रीजन है, वो उससे आप सेटिस्फाई कर दोगे तो वो आपका समझ में आ जाएगा क्या विचारक है। आप ये कह रहे हो कि history अच्छी है तो क्यों अच्छी है, उसका आप जो लॉजिक है वो लॉजिक दो और अगले को सेटिस्फाई करो, ठीक है। तो तब आपको समझ में आएगा कि आप क्या हो, वाकई में किसी चीज के बारे में विचार कर रहे हो, समझ रहे हो, उसकी क्या इनपुट है, क्या आउटपुट है, उससे क्या रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो वो चीज क्या कहलाती है, वो सब सोचने वाला क्या कहलाता है, एक थिंकर कहलाता है, विचारक कहलाता है। ऐसा नहीं कि मैं सोच रहा था यार वहां जाना है, आज मेरे को जयपुर जाना है तो मैं भी विचारक हो गया, आज मेरे को वहां पे दिल्ली जाना है, उदयपुर जाना है, बेंगलोर जाना है, पंजाब जाना है, तो ये क्या सब मैं विचार ही तो कर रहा था सर, तो मैं भी क्या विचारक हो गया। विचारक वो होता है जो चीजें चल रही है उसके बारे में बातचीत करे, उनके बारे में समझाए। जैसे आप लोग साइंस के बारे में पढ़ते हो कि साइंस क्या है, प्रूव करती है, जो भी चीजें होती है उसका प्रैक्टिकल किया जाता है, प्रैक्टिकल करके आपको बताया जाता है कि इससे ये ये चीजें हो सकती है, बेनिफिट हो सकता है, नुकसान हो सकता है। उसी तरीके से आपके टाइम पे जो सोसाइटी में या रिलीजन में या किसी और चीज में कोई भी चीज सिचुएशन चल रही है उसके बारे में नेगेटिव क्या है, पॉजिटिव क्या है, उसका जो व्यवस्था चल रही है उस व्यवस्था से रिलेटेड नेगेटिव पॉजिटिव बता के उसको प्रूव करके करने वाला वो कौन कहलाता है, विचारक कहलाता है, यानी थिंकर कहलाता है, ठीक है। विचारक यानी विचार करने वाला। और जो विचारक पे विश्वास करते हैं कि यानी जैसे मैं आपको कह रहा हूं history में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, तो आप लोग क्या है मेरे पे विश्वास करोगे, मैं क्या हो गया आपके लिए एक तरीके से विचारक हो गया और आप क्या हो गए मेरे पे विश्वास करने वाले, ठीक है। और उससे रिलेटेड कोई भी इमारत वगैरह बनाई जाती है तो उन सब के बारे में इन चैप्टर में पढ़ेंगे हम। शुरू करें।
तो सबसे पहले सांची की एक झलक। एक बात और बताना चाहता हूं बच्चों मैं आप लोगों को, आप लोगों के कई बोर्ड के एग्जाम में, चाहे आरबीसी हो या और दूसरे बोर्ड के एग्जाम हो, उनमें होता है कि कई बार आपके जो history में मैप से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, आरबीसी में आते हैं और भी दूसरे बोर्ड्स में आते हैं, तो उनमें history से रिलेटेड जो मैप के क्वेश्चन आते हैं ना, उसमें भी आप लोग बहुत विशेष कर नजर रखना, क्योंकि अगर आपको केवल थोड़ा सा टिक लगा के आना कि यहाँ पे ये जगह है और आपको पूरे में से पूरे नंबर दिए जाएंगे, काफी बेनिफिशियल होता है, ठीक है। तो उसके लिए आप क्या है, जो मैं कुछ यहाँ पे मेन मेन जो जगह आ रही है, इन्हीं जगहों से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो वो कौन से स्टेट में है, कहाँ पे लोकेटेड है, वो भी बताता चलूंगा, ठीक है। तो हम बात करते हैं सांची से रिलेटेड। इस चैप्टर में पांच सात ऐसी जगह आएगी जो आपके मैप के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उनमें से एक है आपका सांची। तो सांची की लोकेशन कहां पर है? सांची जो है वो हमारे मध्य प्रदेश में स्थित है। कहां पर? मध्य प्रदेश में। सांची जो है मध्य प्रदेश की जो कैपिटल है, राजधानी है। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है बेटो? तो मध्य प्रदेश की जो राजधानी है वो है भोपाल। और जो सांची है वो भोपाल से कहाँ है? नॉर्थ ईस्ट में, यानी उत्तर पूर्व में, उत्तर पूर्व में स्थित है। और कितनी दूरी पे? 20 मील की दूरी पे, ठीक है। सांची कहां पर है? मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से उत्तर पूर्व में 20 मील की दूरी पर स्थित है। तो ये ध्यान रखना कि जो सांची है वो कहां पर है? मध्य प्रदेश में। मैप से रिलेटेड क्वेश्चन आता है इसमें, ठीक है। तो कहां पर है सांची? मध्य प्रदेश में, ठीक है। और कहां पर? भोपाल के उत्तर पूर्व में 20 मील की दूरी पर स्थित है, ठीक है। कोई दिक्कत? आगे बढ़े, चलो इसको रब कर देते हैं पहले। अब सांची में क्या फेमस था, क्या चीजें हुई थी, तो उसके बारे में हम जानते हैं। तो सांची में क्या, देखो बच्चों, हमको एक स्तूप मिला। ये जो स्तूप है इस तरीके से हमें स्तूप मिला। अब ये स्तूप क्या होता है, किस चीज को रिप्रेजेंट करता है, ये हम इस चैप्टर में आगे पढ़ेंगे। इसको आपको डिटेल में बताऊंगा कि स्तूप क्या होता है, किस तरीके से बनाया जाता था, किस धर्म से रिलेटेड है, ठीक है, सब कुछ बताऊंगा। लेकिन अभी हम पढ़ते हैं कि ये जो सांची का स्तूप है वो फेमस क्यों है, क्यों इसकी इतनी मान्यता है, ठीक है। ये जो पिक्चर दे रखी है वो किसकी है? सांची के स्तूप की। और सांची मैंने आपको बताया मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से उत्तर पूर्व में 20 मील की दूरी पर स्थित है, ठीक है।
तो बात करें 19वीं सदी के यूरोपियों में सांची के स्तूप को लेकर काफी दिलचस्पी थी। ये जो सांची का स्तूप इनको मिला, और कब मिला? 19वीं सदी में। किनको? यूरोपियों को। और यूरोपियों में आप जानते हो अपने भारत में जो आए थे वो कौन-कौन से थे? फ्रांसीसी और अंग्रेज। इन दोनों के ज्यादा ताकतवर थे, तो इन्होंने ही यहाँ पे ज्यादा दिलचस्पी दिखाई थी। ठीक है, तो यहाँ पे बात करें तो सबसे पहले किन्होंने, फ्रांसीसियों ने सबसे अच्छी हालत में बचे सांची के पूर्वी तोरण द्वार को फ्रांस के संग्रहालय में प्रदर्शित करने के लिए शाहजहां बेगम से फ्रांस ले जाने की इजाजत मांगी। अब बच्चों बात क्या होती है, ये कई बार ये पूछ लेते बच्चे या जानते भी नहीं, पूछना वाजिब बात है। जो चीज़ आप जानोगे नहीं तो उसके बारे में अगर पूछोगे नहीं किसी से तो आपको क्या पता चलेगा कि क्या होता है। ठीक है, तो बात करें तोरण द्वार क्या होता है, तो आप लोगों ने ये पिक्चर देख रहे हो, इस पिक्चर का जो एंट्रेंस है, एंट्रेंस में एक जो गेट होता है, गेट के ऊपर वो डिजाइन करके बनाया जाता है पूरा। जैसे आजकल शादी ब्याह होते हैं तो शादी ब्याह में जब एंट्री होती है, स्टे, सॉरी, जब टेंट में हम लोग एंट्री करते हैं तो उससे पहले एक बहुत बड़ा गेट सा बनाया जाता है। तो वो जो गेट सा होता है उसको ही क्या कहा जाता है, तोरण द्वार कहा जाता है। तो यहाँ पे जो सांची का जो स्तूप था उसका पूर्वी दिशा का जो तोरण द्वार था वो एक बिल्कुल अच्छी अवस्था में मिला था। किनको मिला था? फ्रांसीसियों को। तो इन्होंने क्या है, यहाँ के जो सांची में जो राज चलता था वो किसका चलता था, यानी कि जो शासक था वो कौन था? शाहजहां बेगम। शाहजहां बेगम, ठीक है, ये ध्यान रखना, इसमें कंफ्यूज मत होना। एक शाहजहां कौन था? मुगल बादशाह था। यहाँ पे क्या है, लेडीज है, बेगम लगाना है उसके आगे। आपसे अगर कोई पूछा जाए तो सांची में कौन राज करता था, तो शाहजहां बेगम राज करती थी, ना कि शाहजहां। शाहजहां जो था वो मुगल एम्पायर से रिलेटेड था, मुगल शासक था। ये मुगल शासक नहीं है, ये एक लेडीज है जो वहां पे क्या करती थी, शासन करती थी। तो जो फ्रांसीसी थे उन्होंने शाहजहां बेगम से ये कहा कि हम इस पूर्वी तोरण द्वार को निकाल के यहां से फ्रांस लेके जाना चाहते थे। इसी तरीके से अंग्रेजों ने भी कुछ डिमांड करी शाहजहां बेगम से कि हम भी यहाँ का इसका जो पोर्शन है पूर्वी तोरण द्वार का उसको ले जाना चाहते हैं। तो ये क्या ले गए? नहीं लेके गए। ये हमारी खुशकिस्मती है कि जो हमारा जो सांची का स्तूप की जो कलाकृति थी, वो जो सब कुछ था उसको उन्होंने एज it is ही रखा, उससे छेड़खानी नहीं करी और ना उसको वो ले जा सके। ठीक है, तो सौभाग्यवश फ्रांसीसियों और अंग्रेज दोनों ने ही बड़ी सावधानी से बनाई गई प्लास्टर प्रतिकृतियों से संतुष्ट हो गए।
ठीक है, क्या हुआ? अंग्रेज और फ्रांसीसी दोनों वहां से उस चीज को नहीं ले जा पाए। क्यों नहीं ले जा पाए? क्योंकि एक प्लास्टर की प्रतिकृति बनाई गई, उस प्लास्टर की प्रतिकृति से यानी टू कॉपी बनाई गई, उससे वो लोग सेटिस्फाई हो गए कि हाँ हमको यहाँ इससे पूर्वी तोरण द्वार को ले जाने की जरूरत नहीं है, ये जो हमने फोटोकॉपी बनाई है उससे हमारा काम चल जाएगा, उनसे हम प्रैक्टिस कर लेंगे कि ये क्या था क्या नहीं है, उसके बारे में जानकारी हम लोगों को मिल जाएगी। ठीक है, तो इस प्रकार मूल कृति जो थी हमारी, कृति का मतलब जो हमारी जो इमारत थी वो वहां पे एज it is मौजूद है। अब बात करते हैं आगे, तो यहाँ पे जो भोपाल के जो शासक थे उनके बारे में कुछ कहा गया है। तो जो भोपाल के शासकों में शाहजहां बेगम और उसके उत्तराधिकारी सुल्तान जहां बेगम ने इस प्राचीन स्थल के रखरखाव के लिए धन का अनुदान दिया था। मैंने अभी कहा कि जो भोपाल में जो शासक था वो कौन थे? शाहजहां बेगम थी, और उसके बाद में उनका जो उत्तराधिकारी हुआ वो भी एक उनकी लड़की ही थी जिसका नाम था सुल्तान जहां बेगम। इन दोनों ने जो सांची का स्तूप जो बना, उस स्तूप को बनाने, बनाने के लिए नहीं, रख रखाव के लिए, उसको मेंटेनेंस करने के लिए धन से रिलेटेड जो भी अनुदान दे सकते थे उन्होंने दिया। अब बात करते हैं जॉन मार्शल की। आप लोगों को सबको पता है कि आप लोगों ने चैप्टर वन पढ़ा होगा, उसमें जॉन मार्शल के बारे में बताया गया है कि जॉन मार्शल कौन थे, उन्होंने भारत में क्या योगदान है, उन सबसे रिलेटेड लेक्चर नंबर वन जो history का चैप्टर फर्स्ट है हड़प्पा सभ्यता वाला, उसमें मैंने बहुत अच्छी तरीके से बता रखा है कि जो ये थे जॉन मार्शल वो कौन थे। ठीक है, तो उनके बारे में बात करते हैं, उनका यहाँ पे क्या योगदान था जॉन मार्शल का। हड़प्पा सभ्यता के बारे में तो हम जानते ही है कि उन्होंने क्या योगदान दिया था। अब यहाँ पे सांची के स्तूप में इन्होंने क्या योगदान दिया था, तो जॉन मार्शल ने सांची पर लिखे अपने महत्वपूर्ण ग्रंथों को सुल्तान जहां को समर्पित किया है। जो अपने जॉन मार्शल थे उन्होंने भी सांची से रिलेटेड कुछ अपनी बुक्स वगैरह लिखी है, और वो बुक्स में उन्होंने जो मेन जिक्र किया है कि यहाँ पे जो बेगम थी वो कौन थी, वो थी सुल्तान जहां बेगम। सुल्तान जहां बेगम ने वहां पर एक संग्रहालय और अतिथिशाला बनाने के लिए अनुदान दिया था। देखो संग्रहालय का मतलब होता है कोई भी मोनूमेंट्स वगैरह रखी जाती है उसको, आजकल हम इसको इंग्लिश में कहते हैं म्यूजियम। क्या कहा जाता है इसको इंग्लिश में? म्यूजियम। तो म्यूजियम बनाने के लिए और अतिथिशाला यानी गेस्ट हाउस, गेस्ट हाउस बनाने के लिए अनुदान दिया था। किसने दिया था? सुल्तान जहां ने। ये बात किसने कही है? सर जॉन मार्शल ने कही है कि एक अतिथिशाला और एक म्यूजियम बनाने के लिए जो सांची के जो योगदान दिया था वो किसने दिया था? सांची की सुल्तान सुल्तान जहां बेगम ने। इसके अलावा और क्या कहा? तो जॉन मार्शल ने वहां रहते हुए ही उपयुक्त जितनी भी किताबें लिखी वो वहीं पे लिखी थी। जो अतिथिशाला म्यूजियम जो बनाए गए थे उन्हीं म्यूजियम में इन्होंने सर जॉन मार्शल ने अपनी बुक्स लिखी थी जिनमें सुल्तान जहां का जिक्र किया गया है। इस पुस्तक के विभिन्न खंडों के प्रकाशन में भी सुल्तान जहां बेगम ने अनुदान दिया है। इसके अलावा जो सर जॉन मार्शल ने अपनी जो किताबें लिखी थी उसका प्रकाशन करना यानी पब्लिक पब्लिकेशन करना, उसके लिए भी जो धन का जो अनुदान दिया था वो किसने दिया था? सुल्तान जहां बेगम ने दिया था। ये स्तूप समूह बना रहे तो इसके पीछे कुछ विवेकपूर्ण निर्णयों की भी बड़ी भूमिका रही है। वो क्या रही थी तो बताते हैं आपको। आगे बात करते हैं। देखो, जब सांची का स्तूप बना था ना, उस टाइम पे किसी को पता नहीं था कि सांची में कोई स्तूप है। जब बना उसके बाद में वो कुछ टाइम बाद में वहां से उसकी जो बसावट वगैरह थी वो सब खत्म हो गई थी। बाद में अंग्रेजों ने रेलवे लाइन का विकास किया था, तो रेलवे लाइन इस तरीके से निकाली जा रही थी और यहाँ पे जो सांची का स्टेशन है उससे आप उतर के भी आप सांची का जो स्तूप है उसको देख सकते हो। और सांची का जो स्तूप है वो थोड़ा सा ही दूर है रेलवे लाइन से। आप उतरोगे ट्रेन से और स्टेशन के बाहर आओगे तो बाहर आते ही आपको सांची का जो स्तूप है वो नजर आ जाएगा। अब इस तरीके से ये जब रेलवे लाइन बनाई गई थी तो हो सकता है इसको डैमेज किया गया हो या इसको छोड़ दिया गया हो। तो ये क्यों छोड़ा गया है उसके पीछे अब हमारे पास जो है किसी प्रकार का कोई खास एविडेंस नहीं है, बस हम कुछ अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जो विवेकपूर्ण निर्णयों के बारे में बात हुई है तो वो विवेकपूर्ण निर्णय यही थे। अब ये जो कलाकृति बनी हुई थी, स्तूप की कलाकृति बनी हुई थी, तो जब रेलवे लाइन का काम चालू किया गया था तो वो जो ठेकेदार था या रेल निर्माता जो कंपनी थी वो यहां से भी रेलवे लाइन को निकाल सकती थी, इस तरीके से निकाल सकती थी, नहीं निकाल सकती थी। उनका क्या जाता था, उनको तो यहां से निकाल ले सकते थे, लेकिन उन्होंने क्या है उस टाइम पे सोचा कि हो सकता है ये कोई महत्वपूर्ण वस्तु हो, महत्वपूर्ण कलाकृति हो, किसी धर्म से रिलेटेड हो, तो उन्होंने क्या है उस चीज को छोड़ के थोड़ा आगे से रेलवे लाइन को निकाला, जिससे ये जो कलाकृति है हमारे पास आज के टाइम पे भी मौजूद है। तो इसके लिए हम लोगों को उन लोगों को भी धन्यवाद देना चाहिए जिन्होंने इसको एज it is छोड़ दिया, ठीक है।
तो ये था हमारे सांची के स्तूप के लिए। और इसके बारे में बात करें तो यह उन लोगों से भी बचा रहा जो ऐसी चीजों को यूरोप के संग्रहालय में ले जाना चाहते थे। ठीक है, आप जानते हो कि अंग्रेज और फ्रांसीसी, सबसे ज्यादा अंग्रेजों ने भारत के जो इतिहास से रिलेटेड और अपने यहाँ पे कृषि से रिलेटेड हमारे जो भी आर्थिक सोर्स थे उनको, ऐतिहासिक स्रोतों को यहाँ से लेके कहाँ चले गए थे, अपने लंदन लेके चले गए थे। ठीक है, तो ये जो स्रोत है, ये कलाकृति है, वो भी उन लोगों से भी बची रही थी। ठीक है, और बौद्ध धर्म के इस महत्वपूर्ण केंद्र की खोज से आरंभिक बौद्ध धर्म के बारे में हमारी समझ में महत्वपूर्ण बदलाव आया। अब मेन बात होती है कि जो स्तूप है वो किन, किस धर्म से रिलेटेड है। तो जो हमारा जो सांची का स्तूप है वो रिलेटेड है, या सांची का स्तूप ही नहीं, जितने भी स्तूप बने हुए हैं वो किस धर्म से रिलेटेड है, बौद्ध धर्म से रिलेटेड है। और बौद्ध धर्म के बारे में ज्यादा जानकारी जानने के लिए, यानी जो प्रारंभिक जानकारी जानने के लिए हम लोगों को जो मदद करता है वो कौन सा करता है, सांची का स्तूप करता है। ठीक है, तो इस वजह से जो सांची का स्तूप है हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट स्रोत हो जाता है। ठीक है, ऐसे कोई नहीं है कि हम तो इतना पढ़ रहे हैं सांची के स्तूप के लिए, या जो लोग हैं उन्होंने सांची के स्तूप को इस तरीके से प्रिजर्व करके रख रखा है, उसको संरक्षित करके रख रखा है। वो क्या कर रहा है, हमको बौद्ध धर्म से रिलेटेड जो प्रारंभिक जानकारियां हैं उनको उपलब्ध करवा रहा है। ठीक है, ये था हमारे सांची के स्तूप के बारे में। आगे पढ़ते हैं यज्ञ और विवाद के बारे में। वो जो एक छोटी सी कुंड बनाया जाता है, उसमें अग्नि प्रज्वलित की जाती है और उसमें तरह तरह की आहुतियां दी जाती है, मंत्रोच्चार किया जाता है, वो सब क्या होता है, यज्ञ होता है। ठीक है, ये जो पूरी प्रक्रिया रहती है ना कि उसमें एक आप छोटी सी कुंड प्रज्वलित करोगे, अग्नि प्रज्वलित की जाती है, उसमें आहुतियां दी जाती है, मंत्रोच्चार किया जाता है, वो पूरा जो प्रोसेस है वो क्या कहलाता है, यज्ञ कहलाता है। और यज्ञ क्यों किया जाता है, यज्ञ जैसे किया जाता है, पहले के टाइम की बात करें तो किसी युद्ध की विजय के उपलक्ष्य में, या जैसे बारिश नहीं आ रही तो बारिश के लिए कर रहे हैं, जैसे इंद्र भगवान को प्रसन्न करना है, या और किसी चीज की हम मनोकामना करते हैं तो उन मनोकामना की पूर्ति के लिए हम क्या करते हैं, देवताओं को आमंत्रित करते हैं, उनसे प्रार्थना करते हैं कि हमारी ये जो मनोकामना है इसको पूर्ण करने में आप हमारी सहायता करें। ठीक है, इस वजह से यज्ञ किए जाते थे। अब इसमें विवाद जुड़ गया, तो अब इन यज्ञों में क्या विवाद था उसके बारे में हम जानते हैं। ठीक है, ईसा पूर्व प्रथम सहस्र शताब्दी, सहस्र शताब्दी का मतलब है पहले एक हजार साल, यानी शताब्दी का तो मतलब होता है सौ साल, और ये जो है वो कौन सा है, एक हजार साल का समय, ठीक है। यानी प्रथम सहस्र शताब्दी में का काल विश्व इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ माना जाता है, ठीक है। ये जो है एक काफी चेंजेज इंपॉर्टेंट टाइम माना जाता है, ठीक है। वो क्यों माना जाता है? क्योंकि इस समय में आप लोगों ने चैप्टर नंबर सेकंड में भी देखा होगा कि अपने भारत में जो छठी शताब्दी बीसी वाला जो समय है वो सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है, एक निर्णायक समय माना जाता है। उसके कुछ कारण थे, उसमें से यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है नए विचारकों की उत्पत्ति, ठीक है। यहाँ पे अपने जो समय है, ये वाला जो समय है उसमें क्या है, नए विचारकों की उत्पत्ति हुई थी। उन उत्पत्ति में हम बात करेंगे कौन-कौन से विचारकों की उत्पत्ति हुई थी। तो भारत की बात की जाए तो भारत में जो दो नए विचारक हुए थे वो थे महावीर स्वामी जो जैन धर्म के प्रवर्तक है, दूसरे थे गौतम बुद्ध जो बौद्ध धर्म के प्रवर्तक है। तो ये क्या थे, विचारक थे। इनके अलावा इसी समय में पूरे विश्व में भी और कई प्रकार के जो कई विचारक थे जिनका जन्म हुआ था। तो उनके बारे में बात करें कौन-कौन से विचारक महत्वपूर्ण थे, ये ध्यान रखना कि कौन सा विचारक कौन से जगह से रिलेटेड करता है, ठीक है। इसकी बात करें तो इस काल में ईरान में, ईरान में कौन थे, जरुस्त्रु। कौन थे, जरुस्त्रु। ये ध्यान रखना, ईरान में कौन थे, जरुस्त्रु। चीन में खुंगस्ती, यूनान में थे सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, ठीक है। और भारत में महावीर और बुद्ध, ठीक है। एक बार और बता रहा हूं और अच्छे से ध्यान रखना कौन सा विचारक कौन से देश से रिलेटेड है। तो ईरान में जो थे वो थे जरस्त्रुक, चीन में खुंगस्ती, यूनान में सुकरात, प्लेटो, अरस्तु और भारत में महावीर और बुद्ध, ठीक है। ये उस समय में नए विचारकों की उत्पत्ति हुई थी। तो उन्होंने यज्ञों से रिलेटेड कुछ अपने डाउट्स रखे थे कि यज्ञ क्यों किया जाता है उनके बारे में। तो ये क्या था, विवाद शुरू हो जाता है। अब बात करते हैं यज्ञों की परंपरा कि यज्ञों की क्या परंपरा रही थी, क्या ट्रेडिशन रहा था। चिंतन, धार्मिक विश्वास और व्यवहार की कई धाराएं प्राचीन युग से चली आ रही है। आप लोगों ने अभी महाभारत का चैप्टर पढ़ा था, थर्ड जो चैप्टर था वो कौन सा था, महाभारत का था। उसमें मैंने आपको बताया कि प्राचीन समय से यानी छठी शताब्दी से पहले से भी हम लोग क्या है, जो हमारा धर्म है उसको मानते हुए आ रहे हैं, यज्ञों से रिलेटेड चीजों को परफॉर्म करते आ रहे हैं, ठीक है। तो उनके बारे में ही बात कर, की जा रही है कि हम लोग जो यज्ञ से रिलेटेड, रिलेटेड जो परंपराएं हैं वो कितनी पुरानी है, प्राचीन समय से पुरानी है, ठीक है।
अब बात करें ऋग्वेद, अपने हिंदू धर्म की बात करें तो हिंदू धर्म में चार वेद है। कौन कौन से वेद है? एक तो है आपका ऋग्वेद, उसके बाद है यजुर्वेद, फिर है सामवेद और फोर्थ है अथर्ववेद। ठीक है, वेद कितने प्रकार के हैं? चार प्रकार के। वर्ण के बारे में मैंने पिछले लेक्चर में बताया था कितने होते हैं, चार वर्ण होते हैं। तो जो वेद है वो कितने हैं? चार। कौन कौन से? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो यहाँ पर ऋग्वेद क्या कर रहा है उसके बारे में बात की जाए तो ऋग्वेद में अग्नि, इंद्र, सोम आदि कई देवताओं की स्तुति का संग्रह किया जाता है। यानी जो ऋग्वेद में है वो प्रमुख देवता कौन थे, कौन कौन से देवताओं के बारे में ऋग्वेद में बताया गया है, वो है अग्नि, इंद्र, सोम। ठीक है, आगे बात की जाए यज्ञों के समय इन स्रोतों का उच्चारण किया जाता था और लोग मवेशी, बेटे, स्वास्थ्य, लंबी आयु आदि के लिए प्रार्थना करते थे। ठीक है, अभी जैसे मैंने बताया यज्ञ क्यों किया जाता था, वो हमारी किसी भी मनोकामना की पूर्ति के लिए किया जाता था। वो चाहे हमारा स्वास्थ्य से रिलेटेड हो, चाहे हमारे किसी युद्ध में विजय के उपलक्ष्य में हो, या और कुछ भी हमारी जो भी मनोकामना है उसकी पूर्ति के लिए हम क्या करते थे, यज्ञ करते थे। ठीक है, जो शुरुआत में जो यज्ञ किए जाते थे वो सामूहिक रूप से किए जाते थे, यानी कि उसमें सब लोग जितने भी परिवार के जो मेंबर है, गांव के जो मेंबर है, वो सब लोग क्या है एक जगह इकट्ठा होके यज्ञों में आहुति दिया करते थे, यज्ञ किए जाते थे। लेकिन बाद में बात की जाए तो कुछ यज्ञ घरों के मालिकों द्वारा ही किए जाने लग गए। ठीक है, पहले क्या किया जाता था, पूरे गांव में किए जाते थे और उसमें गांव के जितने भी लोग हैं सब उसमें अपनी उपस्थिति दर्ज कराते थे और उसके बारे में जो भी अपनी मनोकामना थे वो मांगते थे। ठीक है, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, समय चेंज हुआ और समय चेंज होने के बाद में लोग अपने कुछ घरों में ही क्या करवाने लग गए, यज्ञ करवाने लग गए। ठीक है, यज्ञों में दो यज्ञ जो है बहुत फेमस यज्ञ है, वो ध्यान रखना बच्चों आप लोग। एक तो है राजसूय यज्ञ और एक अश्वमेध या यज्ञ। ठीक है, ये जो अश्वमेध यज्ञ जो है ये भगवान श्री राम ने भी करवाया था। ठीक है, अश्वमेध यज्ञ और राजसूय यज्ञ जो है वो केवल राजाओं द्वारा किए जाते थे और उनके पीछे लॉजिक ये था कि ये इसकी बताता हूं मैं, अश्वमेध यज्ञ में क्या होता था कि यज्ञ किया जाता था, उसके बाद में एक घोड़े को छोड़ा जाता था। घोड़े में उस शासक का जो ध्वज हो जा, होता था उसको बांधा जाता था और उस घोड़े को रवाना किया जाता था। वो घोड़ा जिस भी राज्य में जाता तो वहां पे का जो शासक है वो या तो उस राज्य की अधीनता स्वीकार कर लेता या उस घोड़े को पकड़ लेता। तो इसका मतलब ये होता कि उसको जिस का घोड़ा है उसके साथ में युद्ध करना पड़ेगा। तो भगवान श्री राम ने भी ये जो यज्ञ करवाया था, जिसमें आप लोगों को पता है उनके जो बेटे थे कुश, उन्होंने क्या है उसको पकड़ लिया था और फिर दोनों के बीच में युद्ध किया जाता है। ठीक है, उसके बाद में ये जो अनुष्ठान है वो कौन लोग करवाते हैं? ब्राह्मण पुरोहित करवाते हैं। अब बात करते हैं कि इनसे हमारे कुछ और भी नए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आते हैं कि हम अगर मर गए, मरने के बाद में क्या होता है कि हमारी जो आत्मा है वो ऊपर चली जाती है। हम लोग ये कहते हैं ना कि शरीर मरता है, आत्मा नहीं मरती। तो वो जो आत्मा है उसका क्या होता है, वो वापस से पुनर्जन्म लेती है या पुनर्जन्म लेती है तो वो किस रूप में लेती है, क्या होता है, कहाँ जाती है, उनसे रिलेटेड जो प्रश्न है वो हमारे मन में आज भी चलते रहते हैं, उस समय भी चल रहे थे। ठीक है, आज भी हम लोग सोचते हैं ना कई बार, यार मैं मर गया तो मेरी जो आत्मा है वो निकल के चली जाएगी, अब पता नहीं मैंने कौन से कर्म किए हैं, वो उस आत्मा कौन से जन्म किस तरीके में जन्म लेगी, कुत्ता बनेगी, बिल्ली बनेगी, इंसान बनेंगे, कैसे बनेंगे। तो वो हम लोग सोचते रहते हैं ना, सोचते नहीं सोचते हो, सब सोचते हैं। ऐसा कोई नहीं है कि जो ये नहीं सोचता हो कि हमारी आत्मा का क्या होता होगा। ठीक है, या हमारे जो बुजुर्ग हैं, हमारे जो पूर्वज है जो मर गए, जिन्होंने आप उनकी आत्मा आज किस रूप में वर्तमान में विश्व में मौजूद होगी, उसके बारे में हम लोग सोचते रहते हैं। तो ये आज की नहीं सोच रही, ये हम प्राचीन समय से सोचते आ रहे हैं कि जो हमारी आत्मा है या जो उपनिषदों में बताया गया है कि शरीर का जो त्याग हो जाता है उसके बाद हमारी आत्मा का क्या होता है, वो पुनर्जन्म लेती है या नहीं लेती, उससे रिलेटेड कई प्रकार के प्रश्न। अब बात करते हैं वाद विवाद और चर्चाओं की। अब हम बात करते हैं बौद्ध धर्म से रिलेटेड। अब बच्चों देखो, विचारक का जो है आपको स्टार्टिंग में समझ में नहीं आया तो मैं अब यहां पे और क्लियर कर देता हूं। ठीक है, यहां पे क्या था, जब स्टार्टिंग में भारत में केवल एक ही धर्म था, वो था सनातन धर्म। ठीक है, गौतम बुद्ध और महावीर स्वामी का जन्म होता है छठी शताब्दी में, छठी शताब्दी बीसी में, यानी ईसा पूर्व की जो छठी शताब्दी थी उसमें दोनों का जन्म होता है।
ठीक है, छठी शताब्दी बीसी में दोनों का जन्म होता है। दोनों क्या करते हैं, जो वेद है, हमारे जो चार वेद बताए मैंने, सनातन धर्म के चार वेद है, उनके जो उपनिषद, उपनिषदों में और वेदों में जो बातें लिखी गई है, उनमें जो वर्ण व्यवस्था बनाई गई है, जो सोसाइटी के लिए नियम कायदे तय किए गए हैं, वो कैसे थे, उनके बारे में विचार किया कि ये जो नियम कायदे तय किए गए हैं वो किस बेसिस पे किए गए हैं। जैसे वर्ण की बात करें तो भारत में चार वर्ण बनाए गए थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र, वैश्य। तो गौतम बुद्ध ने ये प्रश्न किया कि ये जो वर्ण बनाए गए चार ही क्यों बनाए गए, उसमें क्या अंतर है, किस प्रकार से इनको कैरेक्टराइज किया जाएगा, विभाजित किया जाएगा। केवल कर्म के आधार पर विभाजित किया जा सकता है, जन्म के आधार पर विभाजित नहीं कर सकते। जन्म चाहे ब्राह्मण हो, चाहे क्षत्रिय हो, चाहे वैश्य हो, शूद्र हो, सबका जो जन्म का तरीका है, प्रोसेस है, वो एक जैसा होता है। तो इनको जन्म के आधार पे अलग-अलग क्यों कर दिया गया? या वेदों में और भी बहुत सारी ऐसी बातें लिखी गई थी जिनको उन्होंने प्रश्न किया उनसे कि ये जो बातें लिखी गई है वो क्यों लिखी गई है, इनका क्या आधार है, इनको आप लॉजिक के बेसिस पे समझाइए। ठीक है, तो इस वजह से जो हमारे विचारक बने वो कौन बने, गौतम बुद्ध बने और महावीर स्वामी बने। उन्होंने क्या-क्या कहा था उनके बारे में बात करें तो समकालीन बौद्ध ग्रंथों में हमें चौसठ संप्रदाय या चिंतन परंपराओं का उल्लेख मिलता है। कितने संप्रदायों का उल्लेख मिलता है? चौसठ संप्रदायों का। और किसके अकॉर्डिंग? बौद्ध धर्म के ग्रंथों के अकॉर्डिंग। इसमें जीवित चर्चाओं और विवादों की एक झांकी मिलती है। ठीक है, अभी जैसे विवाद का मैंने बताया क्यों था, वेदों में जो भी बातें थी उनसे उन्होंने विवाद खड़ा किया है, प्रश्न किया है कि ये क्यों है। एक शिक्षक एक जगह से दूसरी जगह घूम घूम कर अपने दर्शन या जीवन विश्व के विषय में अपनी समझ को लेकर एक दूसरे से तथा सामान्य लोगों से तर्क वितर्क करते थे। अभी मैंने आपको समझाया गौतम बुद्ध क्या करते थे, वो एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। ठीक है, गए वहां पे अपने जो विचार थे उनसे लोगों को बताते, बता दिया। अभी जैसे मैं बता रहा हूं कि history बहुत ही इंटरेस्टिंग है, है ना। अब मैं इस बात को प्रूव करके बताऊं आपको history क्यों इंटरेस्टिंग है, तब आप क्या कहोगे, हाँ सर आप बिल्कुल सही कह रहे हो। तो वहां पे भी क्या होता, गौतम बुद्ध क्या करते, एक जगह से दूसरी जगह जाते, वहां पे लोगों को समझाते, बताते कि ये जो चीज हो रही है ये गलत हो रही है, ये जो वर्ण सिस्टम बनाया गया है वेदों में जो लिखी गई है वो कुछ बातें क्या है गलत है। तो उनको वो लॉजिक के बेसिस पे बताते थे और उस बात को लोग अगर फॉलो करते तो वो क्या है उनके समर्थक बन जाते। ठीक है, तो ये जो चर्चाएं चलती थी, जो शिक्षक जाते थे वो कहाँ जाके एक क्या करते थे, कुटीरगारशाला बनाते थे। कुटीरगारशाला क्या होती है, नुकली छत वाली झोपड़ी, ठीक है, इस तरीके से बनाई जाती है ना, इस तरीके से। ड्राइंग देखो मेरे को इतनी नहीं आती, जितनी भी आती है समझ लेना। इस तरीके से एक झोपड़ी बनाई गई थी नुकली छत वाली, और उसको क्या कहा जाता है, कुटीरगार शाला कहा जाता है। तो यहाँ पे क्या है, जो भी शिक्षकगण होते थे वो आते थे, वहां पे अपनी चर्चाएं करते थे, अपने जो विचार थे वो बताते और फिर कहीं और दूसरे गांव में चले जाते थे, ठीक है। तो कुटीर, ये चर्चाएं कुटीरगारशाला या ऐसे उपवनों में होती थी जहां घुमक्कड़ मनीषी ठहरा करते थे। घुमक्कड़ आप जानते हो, घर वाले कहते रहते ना, अरे तू तो बहुत घुमक्कड़ हो गया है ना, कहते नहीं। घुमक्कड़ का मतलब एक जगह से दूसरी जगह ऐसे घूमते फिरते रहना, ठीक है। और मनीषी का मतलब होता है जो महर्षि होते हैं, ऋषि मुनि होते हैं, उनको कहा जाता है। यदि एक शिक्षक अपने प्रतिद्वंदी को अपने तर्कों से समझा लेता तो वह अपने अनुयायियों के साथ उसका शिष्य बन जाता, ठीक है। इसलिए किसी भी संप्रदाय के लिए समर्थन समय के साथ घटता बढ़ता रहता था। अभी जैसे मैंने आपको बताया कि जो गौतम बुद्ध है वो किसी गांव में गए, वहां पे जो भी मनीषी रहता था या जो भी लोग रहते थे तो उनको अपनी बातें समझाई, तो समझाने से लोग क्या हुआ, खुश हो गए, अरे वाह सर सही कह रहे हो आप लोग, ठीक है। अभी जैसे मैं history पढ़ा रहा हूँ आपको, तो आपने कहा कि हाँ सर समझ में आ गया, तो आप क्या हो गए, मेरे फॉलोअर्स हो गए। तो उसी तरीके से क्या होता था, तो जो गौतम बुद्ध जो थे वो अपने विचार रखते, विचारों से, तर्कों से अपने विचार को सेटिस्फाई करते, और सेटिस्फाई करने के बाद क्या होता, वहां पे जो भी शिक्षक रहता था वो अपने समर्थकों के साथ में उसका समर्थक बन जाता था, ठीक है, गौतम बुद्ध के समर्थक बन जाते थे। इस प्रकार से उस समय में किसी भी एक संप्रदाय के लिए जो समर्थकों की संख्या है वो ऊपर नीचे होती रहती थी, कभी किसी की ज्यादा कभी किसी की कम हो जाती थी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कौन कौन से दो शिक्षक हुए, कई बार बता चुका हूं, महावीर और गौतम बुद्ध, जिन्होंने वेदों के प्रभुत्व पे सवाल उठाया। यह है गौतम महावीर बुद्ध और यह है, सॉरी, यह है महावीर स्वामी और यह है गौतम बुद्ध, ठीक है। इनके बारे में मैंने आपको कई बार बता दिया क्या किया, वेदों पे इन्होंने प्रश्न उठाया। उन्होंने यह भी माना कि जीवन के दुखों से मुक्ति का प्रयास हर व्यक्ति स्वयं कर सकता है, ठीक है।
ये तो बिल्कुल सही बात है या नहीं है कि हम लोग सोचते रहते हैं जीवन भर, अपनी खुद की लाइफ से सोचो, खुद की लाइफ में सोचो, आप लोग सोच रहे हो अरे यार history तो क्या है बहुत बोरिंग है, समझ में नहीं आती, क्या करें, चलो ये इनसे जाके कोचिंग पढ़ लेते हैं, ये YouTube channel देख लेते हैं, ठीक है। लेकिन आप घर पे आके किताब खोल के नहीं देखते हो तो क्या होगा, आप वापस से दुखी रहोगे कि history समझ में नहीं आ रही, ठीक है। तो उसको समझने के लिए, उसका जो आपके डाउट है उन सबको दूर करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, खुद को पढ़ना पड़ेगा। मैं चाहे यहाँ पे बोल के कितना ही गला फाड़ फाड़ के चिल्ला दूं, लेकिन आपको अगर समझ में नहीं आएगा जब तक आप क्या है खुद उसको रिवीजन नहीं करोगे, पढ़ोगे नहीं। तो यही बात महावीर स्वामी और गौतम बुद्ध ने बताई है कि जो जीवन में जो भी दुख आ रहे हैं वो दुख क्या है, उसका मुक्ति का प्रयास केवल कौन कर सकता है, खुद कर सकता है। history समझ में नहीं आ रही तो पढ़ेगा कौन, खुद पढ़ेगा। आप ही तो पढ़ोगे, मैं तो पढ़ने वाला नहीं हूं, मेरे को तो आती है, ठीक है। तो आपको अगर history नहीं आ रही या कोई और चैप्टर नहीं आ रहा या कोई और सब्जेक्ट नहीं आ रहा या और आपके जीवन में कोई दुख है, तो उस दुख को दूर कौन कर सकता है, वो खुद ही कर सकते हो, कोई और आपके माँ बाप दोस्त वगैरह कोई नहीं कर सकता, आप खुद उसको क्या है दुख को दूर कर सकते हो। यही बात इन्होंने बताई है, ठीक है। यह समझ ब्राह्मणवाद से बिल्कुल भिन्न है। और ये जो समझ है, ये जो मुक्ति का जो रास्ता बताया है, दुखों का निवारण का जो रास्ता बताया है, ये जो ब्राह्मणवाद है उससे इन्होंने बिल्कुल अलग बताया है। ब्राह्मणवाद ये कहता है कि भगवान पे छोड़ दो सब, जो भगवान करेंगे वो ही सही होगा, ठीक है। लेकिन जब तक आप कर्म नहीं करोगे तो भगवान आपको कैसे फल दे देगा, ठीक है, ठीक है। तो आपको कर्म करोगे, कर्म क्या होगा कि जो दुख है उसको दूर कैसे किया जाए। आप एग्जाम देने जाते हो, एग्जाम में आप बस केवल प्रार्थना करते रहो कि हे प्रभु मेरे को पास करा दे, टॉपर बना दे, और आप कुछ लिख के ही नहीं आओ तो आप क्या पास हो जाओगे? नहीं होगे। पास होने के लिए क्या चाहिए, आपको वहां पे लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो लिखोगे तो ही क्या है आप पास होगे। आप खुद कर्म करोगे तो ही पास होगे, केवल भगवान का नाम जपने से आप पास नहीं होने वाले, ठीक है। अब बौद्ध ग्रंथों का किस प्रकार से संकलन किया गया था, किस प्रकार से तैयार किया गया था, उसके बारे में बात करें तो पढ़ते हैं। बौद्ध ग्रंथ के तैयार किस तरीके से किया गया था और उसका संरक्षण किस तरीके से किया जाता है। बुद्ध चर्चा और बातचीत करते हुए मौखिक शिक्षा देते थे।
जो गौतम बुद्ध थे वो क्या करते थे, मौखिक शिक्षा देते थे। वो अपनी शिक्षाओं को लिख के नहीं गए थे कि किसी किताब है उसमें मैं अपनी जो शिक्षाएं हैं उसको लिख के चला जाता हूँ। उनका ये मानना था हर की प्रॉब्लम अलग-अलग होती है, समझाने का तरीका अलग-अलग होता है, ठीक है। तो उन चीज़ों का जो उनके साथ में वास्तविक है उन चीज़ों को किस तरीके से समझाया जाए, तो वो क्या था, अलग-अलग था। हर सबको क्या है वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग हैंडल करते थे कि कोई भी समस्या लेके आया है तो वो क्या करे, अपने अकॉर्डिंग उसको वो किस तरीके से समझ सकता है उस तरीके से समझाने की कोशिश करते थे, ठीक है। और जबकि किताब में अगर लिखते तो वो एक ही तरीके को लिख पाते, इसलिए उन्होंने क्या है अपनी जो भी शिक्षाएं दी वो किस रूप में दी, मौखिक रूप में दी। महिलाएं और पुरुष, शायद बच्चे भी इन प्रवचनों को सुनते थे और इन पर चर्चाएं करते थे। इनके जो प्रवचन थे गौतम बुद्ध के वो सब लोग सुनते थे, चाहे बच्चे हो चाहे बूढ़े हो चाहे लेडीज हो चाहे मेल हो। बुद्ध के किसी भी संभाषण को उनके जीवन काल में नहीं लिखा गया था। ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट चीज है कि बुद्ध के जीवन काल में उनका संभाषण यानी किसी भी प्रवचन को लिखा नहीं गया था, ठीक है। तो क्या किया गया था, कब लिखा गया? अरे मजा आ रहा है नहीं आ रहा ये बताओ पहले तो आप लोग। आ रहा ना समझ में? कोई डाउट हो आप कमेंट में लिख देना कि सर ये डाउट रह गया, ये समझ में नहीं आया। लेकिन आप अगर लास्ट तक टिकोगे मेरे साथ तो ऐसा कोई सी चीज रहेगी नहीं आपके पास में कि डाउट आए, ठीक है। और history क्या इंटरेस्टिंग है, आप लोग इसको बोरियत मत समझो, history बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और आप लोगों के तो अभी जो चैप्टर चल रहा है वो धर्म, caste, इनसे रिलेटेड है। ये सब चीजें तो हमारे रगों में दौड़ती है, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। बस मैंने लास्ट चैप्टर में जैसे बताया था कि हम किताब देखते और एक किताब आ गई, किताब आ गई, तो वो हम क्या है, हाइपर हो जाता है। तो हाइपर नहीं होना, अपन को लॉजिक के बेसिस पे सीखना है। जो लॉजिक है वो केवल मैथ्स और साइंस में ही नहीं चलता, हमारी जो सोशल है, हमारी जो history है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, जो भी है उन सब में भी चलता है। हमारे आसपास में जो घटनाएं घटित हो रही है उन्हीं को लेके तो history बनाई गई है, उन्हीं को लेके ज्योग्राफी बनाई गई है, उन्हीं को लेके पॉलिटी बनाई गई है। तो फिर आप लोग टेंशन क्यों लेते हो कि history बोरिंग है सर, बोरिंग है? ऐसा कुछ नहीं है बच्चों। तो आप लोग क्या है, इंटरेस्ट के साथ में पढ़ो, आप अपना इंटरेस्ट क्रिएट करो, उसको विजुअलाइज करो कि हमारे आसपास ये घटनाएं घटित हो रही है नहीं हो रही। तो किताब का मैं रट्टू तोता बनोगे तो आपको हो सकता है कि आप मार्क्स थोड़े ज़्यादा लिया हो, लेकिन आपको वो लॉन्ग टाइम तक वो चीज़ें समझ में नहीं आएगी। तो लॉन्ग टाइम तक समझने के लिए, आपका हमेशा के लिए डाउट क्लियर करने के लिए आप अपने आसपास की चीज़ों को देखो कि वो चीज़ हो रही है या नहीं हो रही। जो मैंने चैप्टर थ्री पढ़ाया था, उसमें जो महाभारत से रिलेटेड बताया था, वो चीज़ें हो रही है या नहीं हो रही है हमारी सोसाइटी में, तो उसको आप देखोगे, विजुअलाइज करोगे तो आपको समझ में आएगा हाँ सर सही कह रहे थे आप। और ये जो चीज़ें हैं अभी तक जो भी पढ़ाया हो वो भी हो रही है, उसी चीज़ों को हम लोग पढ़ रहे हैं। अभी जो जैसे दुखों के निवारण के बारे में मैंने बताया, वो जब तक आप खुद नहीं करोगे तब तक होगा कैसे, ठीक है। तो इस वजह से आप क्या है उन चीज़ों को विजुअलाइज करके देखो, ठीक है। तो अब बात करें जो बौद्ध गौतम बुद्ध थे उनकी शिक्षाओं का क्या हुआ, कैसे लिखा गया। उनकी मृत्यु के बाद पांचवी चौथी सदी में ईसा पूर्व की उनके शिष्यों ने ज्येष्ठों या ज्यादा वरिष्ठ ब्राह्मणों की एक सभा वैशाली में, जिसको वैशाली के नाम से भी जानते थे, वहां बुलाई गई, ठीक है। जब क्या हुआ, गौतम बुद्ध की मृत्यु हो गई, खत्म हो गए, उसके बाद में क्या है एक सभा बुलाई गई। उस सभा में जितने भी ज्येष्ठ यानी जो ज्यादा उनके प्रिय शिष्य हो गए या जो ज्यादा गुणवान जो शिष्य थे उन सबको क्या है वहां पे बुलाया गया। और ये जो सभा है वो कहाँ पे हुई, वैशाली या उसको वैशाली के नाम से भी जाना जाता है। और ये कहाँ पर है, बिहार में है। एक और ध्यान रखना आपका मैप के अकॉर्डिंग जो वैशाली है वो कहाँ पर है, बिहार में है। एक मैंने आपको सांची के लिए बताया था, सांची कहाँ है, मध्य प्रदेश में, और वैशाली जो है वो कहाँ पर है, बिहार में। वहां पे इनकी प्रथम सभा होती है, उसमें ये चीजें लिखी जाती है। वहां पे ये डिसीजन लिया गया कि उनकी शिक्षाओं का संकलन किया जाएगा, उनकी जो भी गौतम बुद्ध की जो शिक्षाएं थी उनका क्या किया जाएगा, संकलन किया जाएगा, कंपोज किया जाएगा, उनको एक जगह स्टोर किया जाएगा, लिखा जाएगा, ठीक है। ये कब निर्णय लिया गया, प्रथम शता जो चौथी पांचवी शताब्दी में प्रथम जो संगति हुई थी उसमें, इसको कहा जाता है प्रथम बौद्ध संगति। क्या कहा जाता है, प्रथम बौद्ध संगति, ठीक है। इसमें यह निर्णय ले लिया गया कि हम लोग क्या है संकलन करेंगे, और संकलन करने के बाद में एक ग्रंथ निकल के आया। उस ग्रंथ को क्या नाम दिया है इन्होंने, त्रिपिटक। और त्रिपिटक को हिंदी अर्थ करें तो क्या होता है, तीन टोकरियां, ठीक है। जो इनकी जो शिक्षाएं थी वो संकलन करने का निर्णय लिया गया, और संकलन करने के बाद में एक कंपोज करके एक ग्रंथ बना। उस ग्रंथ को क्या कहा जाता है, त्रिपिटक कहा जाता है। और त्रिपिटक का जो अर्थ है वो क्या होता है, तीन टोकरियां, थ्री बास्केट होता है, ठीक है। तो आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है त्रिपिटक क्या होता है, तो बौद्ध धर्म का पवित्र ग्रंथ होता है। यह ये भी पूछा जा सकता है त्रिपिटक किससे रिलेटेड है, तो बौद्ध धर्म से रिलेटेड है। बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ कौन सा है, त्रिपिटक है, ठीक है। या बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन किसमें किया गया है, त्रिपिटक में किया गया है। तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पुटअप किया जा सकता है, ठीक है। कोई दिक्कत?
आगे बढ़े। पहले उन्हें मौखिक रूप से सम, से ही संप्रेषित किया जाता था, बाद में लिखकर विषय की लंबाई के अनुसार उनका वर्गीकरण किया गया। पहले जो तीन पिटक बनाए गए, त्रिपिटक कहा गया, उसमें कौन कौन से पिटक थे उनके बारे में बात करें, ठीक है। इसको त्रिपिटक क्यों कहा जाता है बुद्धों के जो, इसमें तीन जो है ग्रंथों को सम्मिलित किया गया है। एक है विनय पिटक, दूसरा है अभिधम्म पिटक और तीसरा है सुत्त पिटक, ठीक है। त्रिपिटक क्यों कहा जाता है? क्योंकि तीन ग्रंथ बनाए गए, उनको नाम दिया गया, पहला विनय पिटक, अभिधम्म पिटक और सुत्त पिटक, ठीक है। और इन तीनों को मिला के क्या कहा जाता है? त्रिपिटक कहा जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, बाद में देखा गया कि जो सब्जेक्ट है, विषय है, किस बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं, उनका क्या कर दिया गया, वर्गीकरण कर दिया गया, ठीक है। तो विनय पिटक में संघ और बौद्ध मठों के में रहने वाले लोगों के लिए नियमों से का संग्रह था। ये जो बच्चों ये वाले जो ना यहाँ से यहाँ तक के, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, अच्छे से इनको नोट करना, ठीक है, याद रखना कि विनय पिटक में क्या लिखा गया है। तो विनय पिटक में लिखा गया है कि जो बौद्ध मठ होते हैं या जो संघ होते हैं उनमें रहने वाले जो लोग हैं उनके लिए क्या-क्या नियम कायदे तय किए गए हैं, उन नियम कायदों को किस में लिखा गया है, विनय पिटक में लिखा गया है। उसके बाद में बात करें तो सुत्त पिटक में, तो सुत्त पिटक में लिखा गया है कि जो गौतम बुद्ध थे उन्होंने अपनी क्या जीवन काल में क्या-क्या शिक्षाएं दी उन सब के बारे में लिखा गया है। और लास्ट है अभिधम्म पिटक, तो अभिधम्म पिटक में लिखा गया है कि जो दर्शन होता है, एक सब्जेक्ट होता है दर्शन, उस दर्शन में क्या-क्या बातें होती है उन सबसे रिलेटेड लिखा गया है। तो विनय पिटक में लिखा गया है बौद्ध मठों में रहने वाले लोगों के नियम, सुत्त पिटक में बुद्ध की शिक्षाएं और अभिधम्म पिटक में दर्शन के बारे में लिखा गया है। इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान रखना। त्रिपिटक क्या होता है, कौन से पिटक में क्या बातें लिखी गई है, ठीक है। आगे बात करें, हर पिटक के अंदर कई ग्रंथ होते थे, ठीक है। बाद में इन पे क्या लिखा गई, टीकाएं लिखी गई। अब बात करते हैं महावीर स्वामी के बारे में, ठीक है। महावीर स्वामी ने क्या-क्या संदेश दिया था, उनकी क्या-क्या शिक्षाएं थी, उनके बारे में।
ठीक है, महावीर का क्या संदेश था? तो सबसे पहले तो अपन जान लेते हैं महावीर स्वामी कौन थे। ये थे जैन धर्म के प्रवर्तक। ठीक है, कौन थे? जैन धर्म के प्रवर्तक थे। इन्होंने ही जैन धर्म की स्थापना करी थी। ठीक है, इनको जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। जैन धर्म की जो स्थापना की बात करें तो जो थे ऋषभ देवनाथ जी, उन्होंने क्या किया था? जैन धर्म की स्थापना की थी। लेकिन वास्तविक जो संस्थापक माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं? महावीर स्वामी माने जाते हैं। ठीक है, जैन धर्म के प्रवर्तक थे। ठीक है, आगे बढ़े। और इन्होंने क्या कहा था? तो इन्होंने जैनों के मूल सिद्धांत छठी शताब्दी ईसा पूर्व में वर्धमान महावीर के जन्म से पहले उत्तर भारत में प्रचलित थे। ठीक है, ये तो कोई बात नहीं, प्रचलित थे। उसके बाद बात करें जो जैन परंपराएं हैं उसके अनुसार ये कहा गया है, जो अभी मैंने नाम लिया था ऋषभनाथ जी, ऋषभनाथ या इन्हें आदिनाथ भी कहा जाता है। ठीक है, वो कौन थे? फर्स्ट तीर्थंकर। ठीक है, कौन थे? फर्स्ट तीर्थंकर। और महावीर स्वामी जो थे वो ट्वेंटी फोर्थ एंड लास्ट तीर्थंकर कौन थे? महावीर स्वामी। ठीक है, अब ये बात आती है सर तीर्थंकर कौन होते हैं, है ना, आती नहीं आती? तो जैन धर्म में जो शिक्षक होता है, जो धर्म से रिलेटेड अपने विचार प्रकट करता है, प्रवचन देता है, उसको इन्होंने क्या माना है? तीर्थंकर माना है। तो जो पहले जो तीर्थंकर थे जैन धर्म के वो थे आदिनाथ जी या ऋषभनाथ जी। तेईसवें तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ जी। ठीक है, नाम लिख लो तेईसवें का भी, पार्श्वनाथ जी। ठीक है, टोटल कितने हुए? 24 हुए। फर्स्ट थे ऋषभदेव जी या आदिनाथ जी, लास्ट थे महावीर स्वामी और ट्वेंटी थर्ड जो थे वो थे पार्श्वनाथ जी, ठीक है। और तीर्थंकर क्या होता है? जैन धर्म के अनुसार जो धर्म से रिलेटेड उपदेश देता है उनको क्या कहा जाता है? तीर्थंकर कहा जाता है। एक शॉर्ट शब्दों में कहें तो जो शिक्षक होता है उसको जैन धर्म के अनुसार क्या कहा जाता है? तीर्थंकर कहा जाता है। तो अभी मैंने आपको बताया जो विचारक थे वो कौन थे? प्रमुख विचारक अपने भारत में महावीर स्वामी और गौतम बुद्ध। तो यहाँ पे महावीर स्वामी को तीर्थंकर कहा गया क्योंकि इन्होंने अपनी शिक्षाएं दी थी, अपने उपदेश दिए थे, ठीक है, उस वजह से इनको तीर्थंकर कहा गया है, ठीक है। आगे बात करें, जैन दर्शन की सबसे महत्वपूर्ण अवधारणा यह है कि संपूर्ण विश्व क्या है? प्राणवान है, है ना। आप लोगों ने वो एक कहावत सुनी होगी कि सनातन धर्म में ये बहुत कहा जाता है कि कण कण में भगवान समाहित है। कहा जाता है ना कि ये जो पेन है मेरे पास में उसमें भी क्या है? भगवान है। पत्थर है उसमें भी भगवान है। मिट्टी का एक छोटा सा कण है उसमें भी क्या है? भगवान है। तो वही बात क्या है यहाँ पे जो जैन धर्म है उन्होंने कहा है कि जो संपूर्ण विश्व जो है वो क्या है? प्राणवान है, यानी जीवित है, उसमें प्राण मौजूद है, ठीक है। ये माना जाता है कि पत्थर, चट्टान, जल और सब में क्या होता है? जीवन होता है। जीवों के प्रति अहिंसा, खासकर इंसानों, जानवरों, पेड़ पौधों और कीड़े मकोड़ों को न मारना जैन दर्शन का मेन केंद्र बिंदु माना जाता है। जैन धर्म की जो सबसे मेन जो शिक्षा है वो क्या है? अहिंसा। जो हमारे गांधी जी थे, जिन्हें राष्ट्रपिता के नाम से जाना जाता है, उनकी भी जो मेन जो शिक्षा थी वो क्या थी? अहिंसा। वो हमेशा अहिंसा का पालन करते थे, करते थे नहीं करते थे? उनके हाथ में वो जो लाठी रह, जरूर रहती थी, लेकिन उन्होंने आज तक किस, जब तक वो जिए तब तक किसी चींटी को भी नहीं मारा होगा उन्होंने, ठीक है। वो दिखाने के लिए लाठी रखते थे कि हाँ देखो मेरे पास लाठी है, मार दूंगा। वो मारते नहीं थे, वो केवल दिखाते थे और दिखा दिखा के ही उन्होंने क्या है अंग्रेजों को भारत से बाहर कर दिया। तो उनका जो मेन जो मोटो था, उद्देश्य था, वो क्या था? अहिंसा का पालन करना। और यहाँ पे भी जो जैन धर्म है उनका भी मानना यही है, हमेशा हमें अहिंसा का रास्ता अपनाना चाहिए, ठीक है। जैन अहिंसा के सिद्धांत के ने संपूर्ण भारतीय चिंतन परंपरा को प्रभावित प्रभावित किया।
जैन मान्यता के अनुसार जन्म और पुनर्जन्म चक्र क्रम के द्वारा निर्धारित होते हैं। अभी अपन ने पुनर्जन्म की बात करी थी तो वो ही यहाँ पे इन्होंने वापस से बताया है जैन धर्म ने। उन्होंने ये कहा है कि जो जन्म और पुनर्जन्म जो होता है वो हमारे कर्मों के आधार पे होता है, ना कि किसी और तरीके से हमारा जो जन्म है पुनर्जन्म है वो डिसाइड करता है। आज जो मैं, आज हम लोग जो है मनुष्य जीवन में है तो हमने पिछले जन्म में कोई ना कोई अच्छे कर्म किए होंगे जिसकी वजह से हम लोगों को क्या है मनुष्य जीवन मिला है। और मनुष्य जीवन जो है वो सबसे उत्तम श्रेणी का माना जाता है, ठीक है। तो ये बात किन्होंने मानी है? जैन धर्म ने मानी है कि जो जन्म और पुनर् पुनर्जन्म का जो चक्र है वो किस पे निर्भर करता है? हमारे कर्म पे निर्भर करता है। कर्म के चक्र से मुक्ति के लिए त्याग और तपस्या की जरूरत होती है। आप लोगों ने एक जो सुना होगा शब्द मोक्ष, ठीक है, मोक्ष प्राप्त करना, ठीक है। ये मोक्ष क्या होता है? मोक्ष का मतलब होता है बच्चों जो हमारे जीवन और पुनर्जन्म, जन्म और पुनर्जन्म का, हम लोगों का जन्म हुआ, फिर हम बड़े हुए और फिर एक दिन हमारी मृत्यु हो गई। उसके बाद में हम किसी, अभी कुछ टाइम पहले बात की, हमारी जो आत्मा है वो किसी और दूसरा जन्म ले लेती है, ठीक है। इस तरीके से क्या चलता रहता है। हम आज मनुष्य हैं तो कभी किसी और दूसरी जगह हम जन्म ले लेते हैं, ठीक है। हो सकता है मनुष्य के भी रूप में भी ले लें या कुत्ता, बिल्ली, घोड़ा, सांप, ठीक है, किसी भी रूप में हम क्या है जन्म ले सकते हैं। तो ये जो बार बार जन्म और पुनर्जन्म का जो चक्र है इसको तोड़ने के लिए एक बार जो हमको मनुष्य जन्म जो दिया जाता है उसके लिए ये कहा जाता है कि मोक्ष की प्राप्ति करने के लिए आप लोगों को मनुष्य जन्म दिया गया है। कि ये जो बार बार आप भटकते रहते हो ना, जन्म हो रहा है, पुनर्जन्म हो रहा है, फिर जन्म हुआ, फिर मर गए, फिर पुनर्जन्म हुआ, तो ये जो भटक रहे हो ना संसार में, इससे मुक्ति पाने का केवल एक ही रास्ता है, वो क्या है? मोक्ष की प्राप्ति करना। और ये मोक्ष की प्राप्ति के लिए यहाँ पे जो जैन धर्म है उन्होंने क्या बताया है, वो बताया है त्याग और तपस्या की जरूरत होती है, ठीक है। और क्या बताया जैन धर्म में? ये संसार के त्याग से ही संभव हो पाता है। क्या संसार का जो त्याग करोगे, मोह माया का जो त्याग करोगे, उससे ही क्या है आप मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हो। मुक्ति के लिए बिहारों में निवास करना एक अनिवार्य नियम बन गया था। यहाँ पे विहार का मतलब होता है कि जो मठ वगैरह जो बनाए जाते हैं ना, आश्रम वगैरह जो बनाए जाते हैं, उनमें निवास करना क्या है, एक मुक्ति का साधन है, नियम है।
इसके अलावा जैन धर्म में पांच नियम बनाए गए थे और वो पांच नियम किनके लिए लागू होते थे? केवल जो विहार में, आश्रम में रहने वाले साधुओं के लिए, साध्वियों के लिए। आप लोग जनरली देखते हो कि अपने कई बार क्या है, जो सफ़ेद कपड़ा पहन के जाते हैं और मुंह पे वो मास्क टाइप में लगा के जाते हैं, तो वो क्या होता है कि जैन धर्म के साधु होते हैं। कुछ होते हैं नग्न अवस्था में भी जाते हैं, ठीक है। तो वो लोग भी क्या होते हैं, जैन धर्म के साधु होते हैं, उनको साधु संत कहा जाता है। उनको साधु और जो फीमेल होती है उनको साध्वी के नाम से जाना जाता है। तो वो क्या है, घर त्याग कर चुके हैं, वो आश्रम में रहते हैं, ठीक है। तो उनके लिए क्या नियम कायदे तय किए गए थे अपने जैन धर्म में, वो बात करते हैं। इंपॉर्टेंट है, अच्छे से लिख लेना। पहला था हत्या न करना, यानी किसी का मर्डर वर्डर नहीं करना। चोरी नहीं करना, किसी भी प्रकार से आपको चोरी नहीं करनी, ठीक है, चाहे कितनी मजबूरी हो जाए आप लोगों को क्या है, चोरी नहीं करनी। उसके बाद में झूठ नहीं बोलना, झूठ नहीं बोलना है, ठीक है, कितना भी कोई भी कष्ट आ जाए झूठ नहीं बोलना, हमेशा क्या है, सत्य का ही रास्ता अपनाना है। ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य का मतलब होता है अपना जो गृह सुख होता है ना, जो शादी करना, शादी के बाद में बच्चे वगैरह करना और वहाँ पे पूरे घर परिवार के साथ में रहना, ये होता है ब्रह्मचर्य। तो इस ब्रह्मचर्य का भी क्या करना था, त्याग करना था, ठीक है। और धन संग्रह नहीं करना, किसी भी प्रकार की प्रॉपर्टी वगैरह नहीं बनानी, हमको केवल क्या है, इन सब चीजों का, पांच व्रतों का पालन करना होता था। किनको, जो साधु साध्वी होते थे जैन धर्म के, और ये लोग आज भी इन सब का पालन करते हैं। अब बात करें जैन धर्म के विस्तार की, तो जैन धर्म जैन धर्म के विस्तार की बात करें, जैन धर्म भारत के कई हिस्सों में फैल चुका था। इसमें जो बौद्धों की तरह जैन विद्वानों ने भी प्राकृत, संस्कृत, तमिल जैसी अनेक भाषाओं में अपने साहित्य को लिखा और उनको सृजन किया। सैकड़ों वर्षों से इन सभी ग्रंथों की पांडुलिपियां मंदिर से जुड़े पुस्तकालयों में संरक्षित है, ठीक है। तो जैन धर्म में वर्तमान में भारत के कई भागों में फैल चुका है और वहाँ पे जो मंदिर वगैरह बने हुए हैं उनमें जो एक क्या है लाइब्रेरी होती है, तो उनसे रिलेटेड जो भी इनके ग्रंथ वगैरह होते हैं वो वहाँ पे उपलब्ध होते हैं, ठीक है। आगे बात की जाती है गौतम बुद्ध के बारे में, ठीक है। इंपॉर्टेंट है गौतम बुद्ध का इंट्रोडक्शन, ये इंट्रोडक्शन स्टार्ट हो रहा है। और अभी जो महावीर स्वामी के बारे में बताया उनमें जो पांच उनकी जो शिक्षाएं हैं उनको ध्यान रखना कि कौन कौन सी शिक्षाएं किन पे लागू होती है, ठीक है, और कौन से नंबर के वो तीर्थंकर थे, तीर्थंकर क्या होता है, ये सब आप लोग अच्छे से ध्यान रखना, ठीक है। अब पढ़ते हैं गौतम बुद्ध के बारे में।
बुद्ध परंपराओं के अनुसार सिद्धार्थ बच बुद्ध के बचपन का नाम शाक्य कबीले के सरदार के बेटे थे। तो क्वेश्चन इस एक पॉइंट में दो तीन आते हैं, ठीक है। पहला तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। और वो कौन से कुल से आते थे? शाक्य कुल से आते थे। और क्या थे वो? एक राजकुमार थे, ठीक है। जो गौतम बुद्ध जो थे वो क्या थे? एक राजकुमार। ये हमारे गौतम बुद्ध जो थे वो क्या थे? राजकुमार। और किस कुल के राजकुमार थे? शाक्य कुल के राजकुमार थे। और इनका बचपन का जो नाम है वो क्या था? सिद्धार्थ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ, कुल शाक्य कुल, ठीक है। जीवन के कटु यथार्थों से इन्हें दूर रखा गया। अब देखो राजकुमार है तो राजकुमार को तो क्या है, किसी प्रकार के कोई कष्ट वगैरह होता है क्या? होता है? नहीं होता। अभी जैसे अनिल अंबानी है, अपने भारत का सबसे पैसे वाला है, है ना, तो उनको जो बेटे हैं उनको किसी प्रकार की वो कमी छोड़ते हैं? नहीं छोड़ते ना। उनको काम करो तो ठीक है, नहीं करो तो ठीक है, उनको जो दुनिया के ऐशो आराम चाहिए वो सारे ऐशो आराम उनको एक जगह पे उपलब्ध करा दिए जाते हैं, करवाते हैं ना। तो उसी तरीके से जब गौतम बुद्ध जो थे वो क्या थे? राजकुमार थे, तो उनको घर के अंदर ही सारे ऐशो आराम प्रोवाइड करा दिए गए थे। लेकिन एक दिन क्या हुआ, उनको इच्छा हुई कि मेरे को घूम के आना चाहिए, बाहर देखना चाहिए कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। उसके लिए उन्होंने अपने जो सारथी थे, रथकार थे, उनको शहर घूमने के लिए मना लिया। और जब शहर घूमने निकले तो उनका क्या है, क्या क्या चीजें उन्होंने देखी। तो सबसे पहले तो उन्होंने देखा एक वृद्ध व्यक्ति, ठीक है, ध्यान रखना अच्छे से, क्या क्या देखा, एक वृद्ध व्यक्ति देखा, एक बीमार व्यक्ति देखा, एक लाश देखी, ठीक है। पहले वृद्ध व्यक्ति देखा, फिर एक बीमार व्यक्ति देखा और अंतिम में उन्होंने एक लाश देखी। और ये सब देखने के बाद में उनको बहुत ही गहरा सदमा लगा। उनको ये लगा कि ये जो जीवन है, ये जो शरीर है, ये तो क्या है, नश्वर है, दुखों का भरा पड़ा है, ठीक है। आज मैं स्वस्थ हूँ, कुछ टाइम बाद में मेरे को बीमार होना है और उसके बाद में एक दिन मेरे को क्या है, इस तरीके से ले जाएंगे, मैं मृत्यु हो जाएगी और ले जाएंगे, जला देंगे, कर देंगे या गाड़ देंगे या जो भी उनका रीति रिवाज रहेगा, ठीक है। तो ये क्या है, जीवन एक दुखों का भरा पड़ा हुआ है, इसमें किस तरीके से इन दुखों से मुक्ति पाई जाए, इसका क्या राज है, ठीक है, ये इन्होंने निश्चय किया। इसके लिए इन्होंने क्या किया, गृह त्याग कर दिया और वहां से अपना जो महल वगैरह जो था सब छोड़ के क्या बन गए, एक सन्यासी बन गए। और उन्होंने देखा, उन्होंने सोचा ये जो बुढ़ापा होता है, बीमारी होती है, मृत्यु होती है, इनसे किस प्रकार से छुटकारा पाया जाए, किस प्रकार से शांति प्राप्त की जाए, उसके लिए इन्होंने क्या कर दिया, गृह त्याग कर दिया और सन्यासी बन गए।
सिद्धार्थ ने निश्चय किया कि वे एक संन्यास का रास्ता अपनाएंगे, ठीक है, सन्यासी बन गए। फिर कुछ समय बाद में महल त्याग कर वे अपने सत्य की खोज में निकल गए। यानी ये जो सब पूरा जीवन है ये दुखों से भरा पड़ा है, तो पूरा जो शरीर है नश्वर है, तो सत्य क्या है, ठीक है, सत्य क्या है उसकी खोज करने के लिए वो क्या है, घर से निकल जाते हैं और सन्यासी बन जाते हैं। उन्होंने फिर क्या किया, साधना के कई मार्ग बनाए। साधना का मतलब है वही पूजा पाठ करना, तपस्या वगैरह करना। तो उसके लिए उन्होंने क्या है, कई जो है वो रास्ते अपनाए। उसमें से एक रास्ता ये था कि शरीर को अधिक से अधिक कष्ट देना चाहिए, ठीक है। तो साधना की उन्होंने कई रास्ते अपनाए, उसमें से एक था कि शरीर को बहुत ज्यादा क्या है, कष्ट देना चाहिए, ठीक है। वो किसी भी प्रकार से वो अपने शरीर को कष्ट पहुंचाना चाहते थे। तो इससे एक बार तो उनकी ऐसी हालत हो गई कि वो मरते मरते बचे, ठीक है। फिर इन्होंने क्या है, इन सब चीजों को छोड़ के ध्यान करते हुए ज्ञान की प्राप्ति करी, ठीक है। जो होता है शरीर को कष्ट देना, शरीर को कष्ट कई प्रकार से दे सकते हैं, तो उन्होंने दिया। उससे एक समय ऐसा आया कि जब वो क्या है, मरते मरते भी बचे थे, लेकिन बाद में इन सब चीज़ों को छोड़ के उन्होंने ध्यान का रास्ता अपनाया, मेडिटेशन का रास्ता अपनाया, और मेडिटेशन के रास्ते में उन्होंने क्या है, ज्ञान की प्राप्ति करी। और जिस दिन से इनको ज्ञान प्राप्त हुआ उस दिन से इनको किस नाम से जाने जाना जाने लग गया, बुद्ध के नाम से जाना लग, जाना लग गया। तो इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये ध्यान रखना अच्छे से, ठीक है। तो बुद्ध किस नाम से जाने गए, सॉरी सिद्धार्थ किस नाम से जाने गए, बुद्ध के नाम से, यानी ज्ञानी व्यक्ति। तो ये इंपॉर्टेंट था बच्चों, अच्छे से याद रखना इनके बारे में। अब बुद्ध ने क्या क्या शिक्षाएं दी उनके बारे में बात करें। अभी अपन ने कुछ देर पहले पढ़ा था कि जो बुद्ध की शिक्षाएं हैं वो किस में लिखी गई थी, सुत्त पिटक में लिखी गई थी। त्रिपिटक में से तीन बताए थे मैंने, उसमें से एक सुत्त पिटक था। इनमें यह बताया गया है कुछ कहानियों में उनकी अलौकिक शक्तियों का वर्णन किया गया है। अलौकिक शक्ति का मतलब होता है कि ये जो विश्व है उसके अलावा कुछ स्पेशल पावर, जिसको हम कहते हैं गॉड गिफ्टेड पावर होती है ना, गॉड पावर, जो भगवान की जो शक्तियां होती है कि भगवान चाहे जैसा कर सकते हैं, ठीक है। तो उन शक्तियों के जैसे आप लोगों ने सीरियल वगैरह भी देखा होगा कि भगवान तथास्तु बोलते हैं और वो काम हो जाता है, ठीक है। तो वो क्या था, अलौकिक शक्ति होती है उनके पास में। तो बुद्ध के बारे में भी ये बताया गया था कि जो बुद्ध है उनके पास भी क्या है, अलौकिक शक्ति है। लेकिन दूसरी तरफ लोग ये कहते थे उनके पास, उनकी कथाओं में अलौकिक शक्तियों के बजाय बुद्ध लोगों को विवेक और तर्क के आधार पर समझाने का प्रयास किया करते थे।
जो गौतम बुद्ध थे उनके लिए कुछ लोग ये मानते हैं कि उनके पास अलौकिक शक्ति थी, ठीक है, लेकिन कुछ ये मानते हैं कि उनके पास में अलौकिक शक्ति नहीं थी, वो केवल अपनी बात को स्पष्ट करने के लिए अपने जो तर्क होते हैं, विचार होते हैं, उनको किसी जिस प्रकार से बच्चे को समझा सकते हैं या कोई भी हो। अभी जैसे मैं history बता रहा हूँ तो history में मैं आपको सबका अलग अलग है, कुछ को एक बार कहते हैं समझ गया, कुछ किसी प्रकार से समझा, किसी को बहुत टाइम लग गया, ठीक है, तो उसको मेरे को समझाने के लिए अलग अलग रास्ते अपनाने पड़ेंगे ना, तो वो जो जिस भी रास्ते से वो समझता है तो वो रास्ता अपनाने की कोशिश किया करते थे, बताते थे लोगों को, तर्क वितर्क किया करते थे, एग्जाम्पल देते थे कि ये काम करो इस तरीके से होगा। तो वो क्या करते थे, अलौकिक शक्ति नहीं थी, केवल तर्क और वितर्क के आधार पे लोगों को समझाते थे। बुद्ध दर्शन के अनुसार विश्व अनित्य है और लगातार बदल रहा है, यह आत्मा विहीन है क्योंकि यहाँ कुछ ही स्थायी और शाश्वत नहीं है। जैसे अभी जैन धर्म का पढ़ा, उसमें भी उन्होंने क्या कहा था, जो शरीर है वो क्या है, नाशवान है, ठीक है, सब जगह प्राणी जो हर कण में क्या है, प्राण विद्यमान है। वही बात यहाँ पे इन्होंने कही है, गौतम बुद्ध ने कही है कि जो विश्व है वो क्या है, अनित्य, यानी वो एक जगह फिक्स नहीं है, लगातार चेंज होता रहता है। आप लोगों ने पढ़ा होगा, टीवी में, सीरियल्स में देखा होगा कि हमारे जो पूर्वज है वो किस तरीके से रहते थे, आज हम किस तरीके से रह रहे हैं, हमारी आने वाली जो जनरेशन है वो हमसे भी एडवांस होगी, चेंजेस होगी, ठीक है, होगी नहीं होगी, होगी ना। तो इस तरीके से क्या है, बदल रहे हैं, परिवर्तन हो रहे हैं, ठीक है। यही बात इन्होंने कही है कि जो विश्व है वो क्या है, लगातार बदल रहा है, वो क्या है, आत्मा विहीन है, आत्मा नहीं है उसमें। यहाँ कुछ ही ऐसी, कुछ भी ऐसा नहीं है जो स्थायी हो, शाश्वत हो, ठीक है, चाहे कोई भी हो, चाहे इंसान हो, जानवर हो, पहाड़ हो, नदियां हो, सब क्या है, एक नश्वर है, उनको एक ना एक दिन खत्म होना है। इंसान का तो आप लोगों ने सबने देखा ही है, खत्म होते हैं कि कोई पचास साल जी रहा, कोई साठ साल, कोई सौ साल, उसके बाद में तो उनको मरना ही है, खत्म होना है, ठीक है, और कुछ उससे पहले भी खत्म हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन आपने कभी नदी को, ताला, नदियों को या पहाड़ों को खत्म होते देखा है? होते हैं बच्चों। आप लोग आज के टाइम पे जो देख रहे हो, अपने भारत में दो जो है पर्वतमाला है या पर्वत बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो है अरावली पर्वत जो राजस्थान में है, और एक है हिमालय पर्वत जो कहाँ पर है, उत्तर, सॉरी जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड में, ठीक है। तो वो जो उत्तराखंड वाला जो पर्वत है वो यंगेस्ट माउंटेन कहा जाता है, यानी नवीन पर्वत कहा जाता है। और जो राजस्थान में है वो अरावली पर्वतमाला, उसको सबसे वृद्ध कहा जाता है। क्यों क्यों कहा जाता है? क्योंकि आज आप उसकी जो ऊंचाई देख रहे हो ना, वो बहुत ही कम रह चुकी है। एक्चुअल में जो उसकी ऊंचाई थी वो हो सकता है हिमालय से भी ऊंची होगी, लेकिन वो क्या है, अब बिल्कुल वृद्ध अवस्था में चल रही है, ठीक है। तो वो क्या है, खत्म होने वाली है अपने कुछ 100-200 साल, 500 साल बाद में या 1000 साल बाद में जिनका भी जन्म होगा तो वो ये देखेंगे कि अरावली पर्वतमाला नाम की कोई पर्वतमाला नहीं है। वो केवल किताबों में पढ़ेंगे कि हाँ एक हुआ करती थी। और जो अभी के टाइम पे जो है वो अपना हिमालय पर्वत, उसको वो देख रहे हैं और वो उस टाइम पे भी देखेंगे कि हाँ ये ही पर्वत है। तो इस प्रकार से जो बुद्ध ने कहा है कि कोई भी शाश्वत नहीं है, सब क्या है, नश्वर है। तो वो इस वजह से इन लोगों के लिए भी कहा है, केवल इंसान जानवर ही नहीं, चाहे नदी हो चाहे पहाड़ हो, वो सब क्या है, नश्वर है, वो एक ना एक दिन खत्म हो जाएंगे, राइट, ठीक है। आगे बढ़े। घोर तपस्या और सॉरी, इस क्षणभंगुर दुनिया में दुख मनुष्य के जीवन का अंतर्निहित तत्व है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है कि जो भी हमारा जीवन है उसमें दुख तो हमेशा रहेगा ही, ठीक है। आज चलो दर्द हो गया, आज पेट दर्द हो गया, आज जुकाम हो गई, आज ये एग्जाम का टेंशन आ गया, एग्जाम में फेल हो गया, कम नंबर आ गए, या इसमें सिलेक्शन नहीं हुआ, मनपसंद लड़की से लड़के से शादी नहीं हुई, तो वो क्या दुख तो चलता ही रहेगा, हमेशा दुख चलता रहेगा। उसको दुख को किस प्रकार से खत्म किया जाता है उसके बारे में बात करें तो घोर तपस्या और विशेष शक्ति के बीच में मध्यम मार्ग अपनाकर मनुष्य अपने दुनिया के दुखों से मुक्ति पा सकता है। घोर तपस्या भी नहीं करनी और ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना, तो एक मीडियम एवरेज लेवल की आपको क्या करनी है, तपस्या वगैरह करके अपने जो भी दुख है उनसे मुक्ति पा सकते हो। बौद्ध धर्म की प्रारंभिक परंपराओं में भगवान का होना या न होना अप्रासंगिक था, ठीक है। भगवान है या नहीं है उस पर वो कुछ नहीं कहते थे, ठीक है। बुद्ध मानते थे कि समाज का निर्माण इंसानों ने किया है, न कि ईश्वर ने। ये इंपॉर्टेंट बात है ज़्यादातर जो, ठीक है, बुद्ध की शिक्षाओं के बारे में पूछा जा सकता है कि बुद्ध ने क्या-क्या शिक्षाएं दी थी, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान रखना अच्छे से। तो बुद्ध ने कहा था कि बुद्ध ये मानते थे कि समाज का जो निर्माण है वो किन्होंने किया है, इंसानों ने किया है, ठीक है, किसी देवता ने नहीं किया, ठीक है। तो इस वजह से जो भी इंसान है, चाहे वो राजा हो चाहे फकीर हो, सबको क्या है, सम्मान व्यवहार करना चाहिए। इसलिए जो गौतम बुद्ध थे उन्होंने राजाओं से, प्रजापतियों से विशेष आग्रह किया था कि जितने भी मनुष्य हैं जो उनसे नीचे लेवल के हैं उनके साथ एक सम्मान पूर्वक व्यवहार करें, उनके साथ किसी प्रकार की हिंसात्मक कार्रवाई ना करें।
अब बात करें बुद्ध के अनुयायियों की, तो बुद्ध ने जब अनुयायियों की बात करें तो बुद्ध के अनुयायी जो थे उसमें एक दल तैयार हो गया था। तो दल तैयार होने के बाद में उन्होंने संघ की स्थापना की, ठीक है। जो बौद्ध मठ होते हैं, यानी जो जिनको हिंदू धर्म में आश्रम कहा जाता है, विहार कहा जाता है, उनको किस नाम से जाना जाता है? बुद्ध बौद्ध धर्म में संघ के नाम से जाना जाता है। और संघ में कौन रहते थे? उनके जो अनुयायी जो थे, गौतम बुद्ध के जो अनुयायी थे, आज के समय में भी जो गौतम बुद्ध के जो अनुयायी है, जो बुद्ध को मानने वाले हैं, वो सब कहाँ रहते हैं? संघ में रहते हैं, ठीक है। तो साधु वाधु जो होते हैं ना, वो सब कहाँ रहते हैं? संघ में रहते हैं। बाकी तो जो मानते हैं वो अपने घरों में भी रहते हैं, घर में भी पूजा पाठ करते करते हैं ना, ठीक है। भिक्षुओं की एक संस्था जो धम्म के शिक्षक बन गए थे, इनके लिए कुछ नियम कायदे तय किए गए थे, संघ में कौन आ सकता है। तो ये ब्राह्मण एक सा, सादा जीवन बिताते थे। श्रमण जो यहाँ पे संघ में रहते थे वो क्या करते थे? एक बिल्कुल ही सादा जीवन व्यतीत करते थे। उनके पास जीवन यापन के लिए अत्यावश्यक चीजों के अलावा कुछ नहीं होता था, ठीक है। कि जो जीवन यापन करना है, जीवित रहना है, उसके लिए जो इम्पोर्टेंट चीज होती है, सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट जो है, जरूरी जो चीज है, वही उनके पास अवेलेबल हुआ करती थी, मौजूद होती थी। बाकी उनके पास किसी प्रकार की धन संपदा वगैरह नहीं होती थी। <coughs> खाने के लिए भी उनके लिए नियम तय था। क्या था? दिन में एक बार उपासकों से भोजन दान पाने के लिए वो एक कटोरा रखते थे। उनके पास क्या होता था? एक कटोरा होता था, एक चटाई होती थी और एक अपना वो तकिया वगैरह कहते हैं ना, सिराना वगैरह, और एक ओढ़ने के लिए चद्दर। ये उनके लिए बस फिक्स था कि वहाँ पे जो संघ में रहने वाले लोग यही रखेंगे, और चाहे वहाँ पे राजा उसमें संघ में जाए या चाहे कोई भिखारी हो, चाहे कोई शूद्र हो, कोई भी हो, सब क्या है, बराबर है। उन सबको अपने जो नित्य क्रियाकलाप है वो सारे करने पड़ेंगे। राजा को भी झाड़ू लगानी पड़ेगी, शूद्र को भी लगानी पड़ेगी, चाहे क्षत्रिय हो चाहे वैश्य हो, सबको वहाँ पे झाड़ू लगानी पड़ेगी, बर्तन भी धोने पड़ेंगे, अपने कपड़े भी धोने पड़ेंगे, सब काम खुद को ही करने पड़ेंगे। ये सब नियम कायदे तय किए गए थे। और दान के लिए वो क्या करते थे? एक कटोरा रखते थे और दान केवल दिन में एक मांग, एक बार मांगा करते थे और उतनी ही दान मांगा करते थे जितना वो एक समय के लिए वो खाना खा सके। उसके बाद वो एक्स्ट्रा दान वगैरह नहीं मांगते थे। आज के टाइम पे आप लोग देखते हो अपने घर पे भी क्या है, आटा मांगने वाले, पैसे मांगने वाले आते हैं ना, दान मांगने वाले आते हैं, तो वो क्या करते हैं, सब घर में दान मांगते चले जाते हैं। वो चाहे उनका वो थैला वगैरह लाते हैं, वो चाहे भरे या ना भरे, उससे उनको कोई मतलब नहीं है। वो तो जितना ज़्यादा ले सकते हैं उतना ज़्यादा लेने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहाँ पे जो बुद्ध के जो अनुयायी थे, संघ के जो रहने वाले लोग थे, उनके लिए ये फिक्स था कि जिस भी द्वार पे एक बार आपको जो मिल जाए वो आपके लिए क्या है, फाइनल है, उससे आपको क्या है पूरा दिन निकालना है, ठीक है।
शुरुआत में जो संघ था उसमें केवल पुरुषों को ही रहने की अनुमति दी गई थी, लेकिन बाद में जो गौतम बुद्ध थे उनके प्रिय जो शिष्य थे उनका नाम था आनंद। अच्छे से ध्यान रखना, उनके प्रिय शिष्य का क्या नाम था? आनंद। उनके समझाने पे बुद्ध ने महिलाओं को भी अपने संघ में रहने की अनुमति प्रदान करी और जो अनुमति प्रदान करने के बाद में पहली महिला जो गौतम बुद्ध की <coughs> संघ में प्रवेश पाती है वो कौन थी? उनकी उपमाता। उपमाता का मतलब है कि जब गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था तो उनकी जो माता थी वो प्रसव के बाद में ही उनका देहांत हो गया था और उनका जो गौतम बुद्ध का जो लालन पालन है वो उनकी मौसी, जिनका क्या नाम था, महा प्रजापति महाप्रजापति गोमती नाम था, ठीक है, प्रजापति गोमती उनका नाम था। तो उन्होंने उनका लालन पालन किया था, तो इस वजह से उनको क्या कहा जाता है, क्या संज्ञा दी गई? उपमाता की संज्ञा दी गई। इनकी माता का प्रसव के दौरान ही देहांत हो जाता है, उसके बाद में इनका लालन पालन, गौतम बुद्ध का जो लालन पालन है किन्होंने किया था? प्रजापति गोमती ने किया था और ये इनकी मौसी थी, इस वजह से इनको जो उपमाता की संज्ञा दी गई है, ठीक है। तो जो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, एक नंबर के क्वेश्चन में आता है बहुत बार कि जो बुद्ध में आने, बुद्ध के जो संघ में आने वाली प्रथम महिला कौन थी? प्रजापति गोमती। कई स्त्रियां जो संघ में आई वह क्या बन गई? धम्म की उपदेशिकाएं बन गई, यानी धम्म का प्रचार प्रसार करने वाली बन गई। आगे चल के वे थेरी बन गई, जिसका मतलब होता है ऐसी महिलाएं जिन्होंने निर्वाण प्राप्त कर लिया हो। यहाँ पे जो निर्वाण जो शब्द आया ना, उसका मतलब होता है मोक्ष, ठीक है। डेफिनेशन आती है कि थेरी क्या होती है, तो थेरी वे महिलाएं होती है जिन्होंने निर्वाण प्राप्त कर लिया हो, यानी मोक्ष की प्राप्ति कर ली हो, वो क्या कहलाती है? थेरी कहलाती है। और मोक्ष क्या होता है वो मैंने आपको बताया था कि जीवन और पुनर्जन्म, मृत्यु, पुनर्जन्म के जो चक्र है उसकी मुक्ति के लिए जो रास्ता अपनाया जाता है उसको क्या कहा जाता है? मोक्ष कहा जाता है। और बुद्ध के अनुयायी सभी वर्गों से आते थे, चाहे वो राजा हो, धनवान हो, गृहपति हो, सामान्य जनकार हो, दास हो, शिल्पी हो, सब लोग बुद्ध के संग में आया करते थे। और एक बार संघ में आ जाने पर सभी को क्या है, बराबर माना जाता था और उनको भिक्षु और भिक्षुनी कहा जाता था। इसके अलावा इनकी जो पुरानी पहचान थी उन सबको क्या करना पड़ता था, छोड़ना पड़ता था। अभी मैंने बताया चाहे राजा हो चाहे रंक हो, चाहे कोई भी हो, शूद्र हो, सबको क्या है वहां पे आने के बाद में अपने जो भी नित्य क्रियाकलाप है वो सारे करने पड़ते थे। और अपने जो चाहे बोले बहुत बड़ा राजा हो चाहे क्षत्रिय हो कोई भी हो, अपनी जो पुरानी पहचान है उसको उनको छोड़ना पड़ता था, ठीक है।
संघ के संचालन पद्धति गणों और संघों की परंपरा पर आधारित थी। अभी हमने जब महावीर स्वामी और गौतम बुद्ध के बारे में पढ़ा था तो गौतम बुद्ध के बारे में मैंने बताया था शाक्य कुल के थे ये। तो जो शाक्य जो थे वो क्या थे? गण थे, एक गण या संघ कहा जाता उनको। और गण और संघ क्या होता है वो मैंने आप लोगों को चैप्टर नंबर टू में बताया है कि गण और संघ क्या होता है। एक बार फिर बता देता हूं, गण और संघ वो राज्य हुआ करते थे महाजनपद के समय में, वो राज्य हुआ करते जिसमें एक राजा ना होके कई लोगों के जो समूह जो था वो राजा का काम किया करते थे। शासन का जो संचालन है वो काफी सारे लोगों का समूह मिलकर किया करता था, उसको क्या कहते थे? गण या संघ के नाम से जानते थे। अब बात करें स्तूप की, इंपॉर्टेंट है कुछ जो स्तूप है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सा कहाँ पे था उसके बारे में। इसके अलावा मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि जो मैप से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चन आते हैं, तो इसमें जो तीन जो है लास्ट वाले वो तीनों इंपॉर्टेंट है मैप के बेसिस पे, ठीक है। तो जो स्तूप बनाए गए थे उसके बारे में क्यों बनाए गए थे वो तो आगे पढ़ते हैं। पहले जो कुछ इनसे इंपॉर्टेंट जो गौतम बुद्ध से रिलेटेड है वो स्तूप कौन कौन से थे। <coughs> स्तूप का मैं चलो मैं आपको बता ही देता हूं कि स्तूप क्यों बनाए जाते थे। तो बौद्ध धर्म की मान्यता के अनुसार जो स्तूपों का निर्माण है वो किया जाता, किया गया था तब बुद्ध की मृत्यु के बाद में उनकी जो भी अस्थियां बची या उनसे रिलेटेड जो भी वस्तुएं मिली उनको अलग-अलग जगह पे स्टोर करके रखा गया, ठीक है। और उसके ऊपर एक इमारत बना दी गई जिसको क्या कहा जाता है? स्तूप कहा जाता है, ठीक है। जैसे क्षत्रियों में स्मारक कहा जाता है, मुस्लिमों में जो कब्र कहा जाता है उसके ऊपर जो, जो टीले नुमा जो आकृति बना दी जाती है, उसी प्रकार से उनसे जो रिलेटेड जो वस्तुएं होती थी बुद्ध से रिलेटेड उन अस्थियां वगैरह उनको एक जगह पे स्टोर करके उसके ऊपर एक इमारत बना दी गई, उसको क्या कहते हैं? स्तूप कहते हैं, ठीक है। और ये वर्तमान में भी प्रचलित है। जो भी बौद्ध भिक्षु होते हैं, बड़े बड़े जो संघ के संचालक होते हैं, उनकी मृत्यु के बाद में उनकी जो अस्थियां होती है उनको एक जगह पे स्टोर करके उनके ऊपर एक आकृति बना दी जाती है जिसको स्तूप कहा जाता है। तो बौद्ध से रिलेटेड जो स्तूप थे वो कौन-कौन से थे? गौतम बुद्ध से रिलेटेड पहला था जन्म का। तो जो जन्म हुआ वो कहाँ पे हुआ? लुम्बिनी में। और ये लुम्बिनी कहाँ पर है? नेपाल में। लुम्बिनी कहाँ पर है? नेपाल में। उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया, वो कहाँ किया? बोध गया में। और बोध गया कहाँ पे है? बिहार में।
ठीक है। फिर है प्रथम उपदेश दिया, वो कहाँ दिया? सारनाथ में। और सारनाथ कहाँ पर है? यूपी में। और इसके अलावा उनकी जो मृत्यु हुई, निब्बान प्राप्त किया। निब्बान का मतलब होता है मृत्यु, यानी मोक्ष, मृत्यु मोक्ष। वो कहाँ प्राप्त किया इन्होंने? कुशीनगर में। और कुशीनगर भी कहाँ पर है? यूपी में। ठीक है, तो ये जो तीन जगह जो मैंने बताई आपके मैप की दृष्टि से भी इंपॉर्टेंट है और इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई, बुद्ध ने प्रथम उपदेश कहाँ दिया, बुद्ध को निब्बान कहाँ प्राप्त हुआ, बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ, तो उसकी दृष्टि से भी ये इंपॉर्टेंट है। और मैप की दृष्टि से भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि कुशीनगर को आपको मार्क करना है तो कहाँ मार्क करोगे? यूपी में। ठीक है, और अभी कुछ दिनों पहले कुशीनगर में एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी बना है, आप लोगों को पता है। और वो क्यों बना है? बुद्ध से जुड़ा होने की वजह से ही ये एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया गया है कुशीनगर में। ठीक है, अब बात करें स्तूप क्यों बनाए जाते हैं। जैसा अभी मैंने बताया, बुद्ध से जुड़े कुछ अवशेष जैसे उनकी अस्थियां, उनके द्वारा प्रदत्त सामान गाड़ दिए गए। ठीक है, तो और उसके ऊपर एक टीला, टीला टाइप में बना दिया गया ये जैसे। ठीक है, इसके सेंटर पार्ट में क्या होता है कि जो बुद्ध से रिलेटेड जो भी उनकी अस्थियां, उनके जो सामान थे, उनको क्या है एक जगह गाड़ दिया गया और उसके ऊपर इस तरीके से अंडाकार आकृति बना दी गई। इसको इन्होंने क्या नाम दिया, जैसे हम लोग टीला बोलते हैं ना, बोलते हैं ना टीला, तो वो जो टीला होता है उसको बुद्ध धर्म में क्या कहा जाता है, स्तूप कहा जाता है। ठीक है, इसमें अवशेष रहते हैं और जिन्हें पवित्र समझा जाता है, इसलिए स्तूप को ही बुद्ध और बुद्ध धर्म के प्रतीक के रूप में प्रतिष्ठा मिली। जो स्तूप है वो किससे रिलेटेड है? बुद्ध धर्म से रिलेटेड है। वो क्यों हुए? क्योंकि बुद्ध से रिलेटेड जो अवशेष थे वो वहां पे रखे गए थे, जिनको पवित्र माना जाता है। ठीक है, तो आया समझ में कि स्तूप क्यों बनाए जाते हैं? क्योंकि उनमें अवशेष रखे जाते हैं। अशोकावदान नामक एक बौद्ध ग्रंथ के अनुसार अशोक ने बुद्ध के अवशेषों के हिस्से हर महत्वपूर्ण शहर में बांटकर उनके ऊपर स्तूप बनाने के आदेश दिए। आप लोगों ने सेकंड चैप्टर पढ़ा होगा, उसमें पता मैंने बताया था आप लोगों को कि जो अशोक है वो सबसे बड़ा, जिसने सबसे ज्यादा बुद्ध धर्म का जो प्रचार किया वो कौन था? अशोक था। और अशोक ने ये भी आदेश दिया कि बुद्ध की मृत्यु के बाद में उनके जो भी अवशेष थे उनको हर दिशाओं में भेज दिए गए थे और उनके ऊपर स्तूप बनाने के आदेश दिए थे। ईसा पूर्व दूसरी शताब्दी तक भरहुत, सांची, सारनाथ जैसी जगहों पर क्या है, स्तूप बनाए गए थे। सेकंड जो सेंचुरी बीसी थी तब तक इनमें भरहुत, सांची और सारनाथ जगह पे क्या है, स्तूप बनाए गए थे। ठीक है, अब स्तूप की संरचना कैसी होती है? तो ये होती है स्तूप की संरचना। और स्तूप का मतलब क्या होता है? संस्कृत में स्तूप को अर्थ क्या होता है? टीला, ठीक है। संस्कृत में जो स्तूप का मतलब क्या होता है? टीला होता है। और ये क्या है? एक गोलार्ध होता है। गोलार्ध यानी ये जो गोला है इसको तो क्या कहेंगे? गोला। और इसका जो आधा पार्ट होगा ये, इसको क्या कहा जाता है? गोलार्ध कहा जाता है, ठीक है। तो जो गोलार्ध है उसके बारे में कहा गया है, स्तूप का जन्म एक गोलार्ध लिए हुए मिट्टी के टीले से बना हुआ है जिसे बाद में अंड कहा जाता था, ठीक है। इसको पहले क्या कहते थे? टीला कहा जाता था, लेकिन बाद में इसको अंड कहने लगे। धीरे धीरे इसकी संरचना ज्यादा जटिल हो गई जिससे कई चौकोर और गोल आकारों का संतुलन बनाया गया, ठीक है। जैसे जैसे टाइम बीता वैसे वैसे क्या है, इसमें काफी सारे चेंजेस आते गए और ये क्या है, संरचना काफी कॉम्प्लेक्स होती गई। अंड के ऊपर एक हर्मिका होती थी, ये क्या है? स्तूप है, ठीक है। इसके ऊपर क्या ये वाला जो देख रहे हो ना पोर्शन, यहाँ पे क्या है, इसको क्या कहते हैं? हर्मिका कहा जाता है, ठीक है। इसको क्या कहा जाता है? हर्मिका कहा जाता है। और हर्मिका में ये माना जाता है कि इसमें देवताओं का घर होता है, ठीक है, ठीक है। आगे बात करें, हर्मिका के एक मुस्तल निकल निकलता था जिसे यष्टि कहा जाता था, जिस पर अक्सर एक छतरी लगा रहता था। ये जो है ना, ये वाला पार्ट, इसको क्या कहते हैं? छतरी कहा जाता है, ठीक है। ये हो गई हर्मिका, ये हो गया आपका छतरी, ठीक है, सॉरी यष्टि। और टीले के चारों ओर एक वेदिका होती थी जो पवित्र स्त्रों के सामान्य दुनिया से अलग करती थी। वेदिका यानी जो आग प्रज्वलित करने की जो जगह होती है उसको वेदिका कहा जाता है, ठीक है। एक बार आपको और बता देता हूं, इस प्रकार से क्या है, स्तूप बनाए जाते थे। एक अर्ध गोल, सॉरी गोलार्ध में की शेप में स्तूप बनाए जाते थे। उसके ऊपर एक छज्जेनुमा जगह होती थी जिसको हर्मिका कहा जाता था। हर्मिका के बीच में से एक जगह निकाली जाती थी जिसको यष्टि के नाम से जाना जाता था, ठीक है। अब बात करते हैं अमरावती और सांची के स्तूपों से कुछ संबंधित तथ्य, ठीक है। हमारे जो स्तूप है उनमें से दो स्तूप जो पुराने जो स्तूप मिले उनमें से दो स्तूप हम लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट स्तूप है। सांची के बारे में हमने बात कर ली स्टार्टिंग में। अब जो दूसरा है वो है अमरावती, और ये अमरावती जो है वर्तमान में कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में।
कहां पर है? आंध्र प्रदेश में, ठीक है। इसके बारे में क्या इंपॉर्टेंट तथ्य हैं उनके बारे में जाने। तो सत्रह सौ छियानवे में एक स्थानीय राजा को जो मंदिर बनाना चाहते थे, अचानक अमरावती के स्तूप के अवशेष मिल गए। आंध्र प्रदेश के जो अमरावती है वहां के जो राजा थे वो एक बार मंदिर बनाना चाहते थे, तो उनको बाई चांस वहां पे क्या है, अमरावती स्तूप के कुछ अवशेष मिल गए। तो उनको ये लगा कि ये क्या कोई पत्थर की जगह है ऐसे बनाई हुई है और उसमें हो सकता है खजाना हो, तो उन्होंने उसके जो पत्थर थे उसको यूज में लेना शुरू कर दिया। उन्होंने उसके पत्थरों के इस्तेमाल करने का निश्चय लिया। उन्हें ऐसा लगा कि इस छोटी सी पहाड़ी में संभवतः कोई खजाना छुपा हो। तो जो ये स्तूप बनाए जाते थे ना, वो ऐसा लगता था कि कोई पहाड़ है, ठीक है, और इनको काफ़ी टाइम हो गया था, तो इस वजह से उसकी जो मरम्मत वगैरह वो नहीं हुई। तो उनको ये लगा क्या है कि एक कोई पहाड़ है और उसमें हो सकता है कि किसी ने कोई खजाना छुपाया हो। आप लोगों ने पहले सुना ही होगा कि आपके दादा परदादा जो थे वो जो खजाना वगैरह अपना जो पैसा वगैरह होता था वो कहाँ रखते थे? ज़मीन में गाड़ के या किसी डब्बे वब्बे में रखते थे, उसको ज़मीन में गाड़ दिया या कहीं और रखते थे। तो उससे पहले तो और भी जो राजा महाराजा थे ना, उनका काम ही यही था किस तरीके से खजाना छुपा जाए, वो इसी तरीके से खजाना छुपाते थे, ठीक है। उसके बाद कुछ वर्षों बाद कोलिन मैकेंजी, अब ये कोलिन मैकेंजी कौन है उसके बारे में आपको डिटेल में अपन जो चैप्टर नंबर सेवन पढ़ेंगे विजयनगर के बारे में, उसमें आपको अच्छे से पता चलेगा कोलिन मैकेंजी। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। कोलिन मैकेंजी एक ब्रिटिश ऑफिसर थे जिनका काम ये था कि जगह जगह जाके अलग अलग जो जगह है, प्राचीन अवशेष हैं, उनकी खोज निकालना, ठीक है। तो कुछ वर्षों के बाद में कोलिन मैकेंजी नामक एक अंग्रेज अधिकारी वहां पे आए। उन्होंने क्या है, यहाँ से मूर्तियां और उनके चित्रांकन यानी जो चित्र वगैरह बने हुए थे उनको वहां से कलेक्ट किया और आगे अपनी रिसर्च के लिए उन्होंने उनको यूज में लिया। फिर कौन आया यहाँ पे अठारह सौ चौवन में? गुंटूर के कमिश्नर। देखो अठारह सौ चौवन में उस समय क्या था, अपने भारत में अंग्रेजों का राजा राज चलता था। तो राज चलता था तो वो वहां पे जो अधिकारी हुआ करते थे उसको वो किस नाम से जानते थे, जिले के आधार पे, तो वो थे कमिश्नर। तो कमिश्नर जो थे वो कहाँ गए, अमरावती गए। उन्होंने भी कई मूर्तियां उत्कीर्ण पत्थरों को जमा किया और उन्हें कहाँ भेज दिया, मद्रास भेज दिया। ध्यान रखना, जो गुंटूर के जो कमिश्नर थे वो अमरावती गए। कब गए, अठारह सौ चौवन में। और उन्होंने वहां से क्या किया, मूर्तियां और उत्कीर्ण पत्थरों को जमा किया और कहाँ भेज दिया, मद्रास भेज दिया। उन्होंने पश्चिमी तोरण द्वार को भी खोज निकाला।
और इस निष्कर्ष पे पहुंचे कि अमरावती का स्तूप बौद्धों का सबसे विशाल और शानदार स्तूप था। उन्होंने जो पश्चिमी जो तोरण द्वार था उसको भी खोज निकाला। तोरण द्वार मैंने आप लोगों को बताया था पहले भी और बता देता हूँ, ये जो इस तरीके से जो आकृति बनी हुई है उसको क्या कहा जाता है, तोरण द्वार का कहा जाता है। तो उससे पहले जो कोलिन मैकेंजी भी आए थे तो कोलिन मैकेंजी भी नहीं खोज पाए थे, लेकिन जो गुंटूर के कमिश्नर आए उन्होंने क्या है तोरण द्वार को खोज निकाला और ये निष्कर्ष निकाला कि जो अमरावती का जो स्तूप है बौद्धों की एक प्राचीन धर्म के बारे में, बौद्धों के प्राचीन स्तूप के बारे में बताता है, ठीक है। फिर कुछ पत्थर जो थे यहाँ से और कलेक्ट किए गए, इनके अलावा और भी कुछ आए तो उन्होंने कहाँ भेज दिया, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल पहुंचा दिया गया। इसमें इम्पोर्टेंट वाला जो है ये ध्यान रखना कि इसमें ये पहुंचाए वहुंचाए वाला तो नहीं पूछेंगे, लेकिन इसमें ये पूछा जा सकता है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल ये कहाँ पे थी, ठीक है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे था, तो वो कहाँ पे था, कलकत्ता में, ठीक है। फिर उसके बाद बात करें 1818 में जब सांची की खोज हुई तब इसके तीन द्वार तोरण द्वार तब भी खड़े थे, और जो सांची का स्तूप खोजा गया वो कब खोजा गया, 1818 में। उस समय में उसके तीन तोरण द्वार उस टाइम पे मौजूद थे, ठीक है। तो हमने सांची और अमरावती के बारे में देखा कि अमरावती और जो सांची है बौद्ध धर्म के जो पुराने जो स्तूपों में से एक है, और बौद्ध धर्म की जो प्रारंभिक जो घटनाएं घटित हुई उनके बारे में हमको जानकारी प्रोवाइड कराते हैं। सांची के बारे में हमने डिटेल में पहले शुरुआत में पढ़ लिया था। अमरावती के बारे में मैंने बताया आपको कि सबसे पहले वहाँ पे जो राजा थे वो खोज करते हैं, सॉरी मंदिर बनाने का काम करते हैं। मंदिर बनाते बनाते उनको अवशेष मिलते हैं तो वो उनके पत्थरों को काम में लेने लगते हैं और ये सोचते हैं कि वहाँ पे हो सकता है कोई खजाना हो, ठीक है। फिर उसके बाद में कोलिन मैकेंजी जाते हैं, वो भी वहाँ से कुछ मूर्तियाँ लेके आते हैं, चित्रों को लेके आते हैं। उसके बाद में गुंटूर के प्रिंस कमिश्नर जाते हैं, वो वहाँ से कुछ मूर्तियाँ लेके आते हैं और कहाँ पहुँचाते हैं, मद्रास पहुँचाते हैं। इसके अलावा वो जो पश्चिमी तोरण द्वार था उसको भी खोज निकालते हैं। इसके अलावा कुछ जो पत्थर वगैरह है कहाँ भेजे जाते हैं, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल जो कहाँ पे थी, कलकत्ता में, ठीक है। और सांची की खोज कब हुई, 1818 में, ठीक है।
अब बात करते हैं हम बुद्ध से जुड़ी हुई मूर्ति कलाओं से रिलेटेड स्तूपों के बारे में हमने जान लिया कि स्तूप क्या होते हैं, क्यों बनाए जाते थे और उनमें महत्वपूर्ण स्तूप कौन-कौन से थे। अब मूर्ति कलाओं की बात करें तो मूर्ति कलाओं में पहला है उपासना के प्रतीक, ठीक है। बौद्ध चरित्र लेखन के अनुसार एक वृक्ष के नीचे ध्यान करते हुए बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई, ठीक है। अभी मैंने बताया आपको बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी, बोध गया में। और बोध गया में जहाँ पे वो उनको ध्यान प्राप्ति हुई, वो उस समय एक वृक्ष के नीचे बैठ के तपस्या कर रहे थे और वृक्ष जो था वो निरंजना नदी के पास में बना हुआ था, ठीक है। ये था उनका सिचुएशन। ये यहाँ से क्या है, एक रिवर जा रही थी और ये क्या है आपका, वो मैंने अभी बताया ड्राइंग मेरी अच्छी नहीं है। और यहाँ पे बैठ के क्या गौतम बुद्ध तपस्या कर रहे थे, ठीक है। जो नदी थी वो कौन सी थी, निरंजना नदी, और यहाँ पे पीपल का वृक्ष था और इसके नीचे बैठ के वो क्या कर रहे थे, अपनी तपस्या कर रहे थे और तपस्या के दौरान उनको ज्ञान की प्राप्ति होती है। कई प्रारंभिक मूर्तिकारों ने बुद्ध को मानव रूप में न दिखाकर उनकी उपस्थिति प्रतीकों के माध्यम से दर्शाने का प्रयास किया है। जो कुछ जो मूर्तिकार है वो ये कहते थे जो इनको मूर्ति बनाई जाए तो उसमें ना केवल जो गौतम बुद्ध है उनकी तस्वीर बनाई जाए, बल्कि उनसे रिलेटेड कुछ जो प्रतीक थे उनका उन्होंने जिक्र किया है। जैसे कि उनका जो जन्म हुआ उस समय क्या प्रतीक रखा गया, उसके बाद में उन्होंने जब गृह त्याग किया गया उस समय क्या प्रतीक रखा गया, और जब उनकी ज्ञान की प्राप्ति हुई, निब्बान हुआ, तब उनके लिए क्या है एक अलग-अलग प्रतीक स्थापित किए गए। जैसे हिंदू धर्म में स्वास्तिक होता है, ओम होता है, तो ये क्या है पवित्र प्रतीक माने जाते हैं ना कि ये किससे जुड़े हुए हैं, स्वास्तिक किससे जुड़ा हुआ है, ओम किससे जुड़ा हुआ है। उसी तरीके से बुद्ध से रिलेटेड भी क्या है कुछ प्रतीक निर्धारित किए गए थे। ये उनके कुछ इंपॉर्टेंट जो समय था उसको दर्शाते थे, ठीक है। बुद्ध के ध्यान की दशा तथा स्तूप महापरिनिर्वाण की प्रतीक बन गया। जो पेड़ है, पीपल का पेड़, और उसके नीचे बैठ के जो ध्यान लगा रहे हैं वो तो क्या बन गया, उनको ज्ञान प्राप्ति का एक प्रतीक बन गया। और महापरिनिर्वाण यानी जब उनकी मृत्यु हुई थी तो उसको इन्होंने किस तरीके से निर्धारित किया गया है और किस प्रतीक से उनको समझाया गया है, तो वो प्रतीक कौन सा है, स्तूप। चक्र का भी प्रतीक के रूप में इस्तेमाल किया गया है, चक्र का प्रतीक भी इस्तेमाल किया गया है। और चक्र इस बात का बताया गया है कि जब बुद्ध ने प्रथम उपदेश दिया था तो उसको कहा जाता है, उस घटना को कहा जाता है महाधर्म धर्म चक्र प्रवर्तन, ठीक है। उसको क्या कहा जाता है, धर्म चक्र प्रवर्तन। जो बुद्ध की ने प्रथम जो उपदेश दिया था उस घटना को बुद्ध ग्रंथों के अनुसार धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। तो जो चक्र जो है वो किस घटना का प्रतीक है? उपदेश देने का, प्रथम उपदेश देने का। <coughs> यह बुद्ध के द्वारा दिया गया प्रथम उपदेश से का प्रतीक है, ठीक है। तो जो बुद्ध है उसके बुद्ध के केवल कुछ मूर्तिकार ऐसे थे जो ना केवल बुद्ध की तस्वीर बनाते थे, उनसे रिलेटेड कुछ प्रतीकों को वो निर्धारित कर रखा था कि ये जो प्रतीक है उनकी विशेष घटनाओं से संबंधित है, जैसे जैसे स्तूप यानी उनकी महानिर्माण या महा जो निब्बान से रिलेटेड है, जो चक्र है वो उनके सारनाथ में दिए गए उपदेश से संबंधित है, इस तरीके से बताया गया था। अब कुछ लोक परंपराएं हैं उनके बारे में बात करें तो कुछ सुंदर स्त्रियां भी मूर्तियों में उत्कीर्ण है जो तोरण द्वार के किनारे एक पेड़ को पकड़कर झूलती हुई दिखाई दी है। देखो मूर्तियों में क्या है, जो तोरण द्वार था उसमें मूर्तियां ज्यादा बनाई गई जाती थी। अभी मैंने आपको कुछ टाइम पहले वो बताया तोरण द्वार क्या होता है। तो जो तोरण द्वार होता है उस पर मूर्तियां ज्यादा बनाई जाती थी, तो उसमें कुछ लेडीज की, स्त्रियों की भी मूर्तियां बनाई गई थी और लेडीज इस तरीके से खड़ी थी कि वो जैसे एक पेड़ को पकड़ के झूला झूल रही है, ठीक है। कैसे? इस तरीके से यूं पेड़ को पकड़ के झूला झूलते हैं ना, तो उस तरीके से वो क्या है, झूला झूल रही है। तो वो क्या था उसके बारे में जानकारी प्राप्त करें तो पहले तो क्या है, जो विद्वान है, इतिहासकार है, वो इस बात को समझ नहीं पाए कि ये जो स्त्रियां बनाई गई है, जो तोरण द्वार पे जो स्त्रियां ऐसे पेड़ों को पकड़ के झूल रही है, वो क्या है, कौन है, किसका प्रतीक है। लेकिन बाद में जब हिंदू जो वेद है, पुरा वेद पुराण जो है उनको पढ़ा गया है तो उनमें एक देवी का जिक्र किया गया है। उस देवी का नाम है शालभंजिका। क्या नाम है? शालभंजिका। तो जो शालभंजिका है उसका वो एक देवी है और उसका काम ये था कि वो जहां पे भी जिस भी पेड़ पौधे को हाथ लगा लेती थी तो वो पेड़ पौधे क्या हो जाते थे, हरे भरे हो जाते थे, फल देने लगते थे। चाहे वो कैसा भी हो, बंजर जगह में उगा हुआ हो तो भी, बंजर जगह में तो वैसे नहीं उगता, ठीक है, तो चाहे वो बिल्कुल खराब हो चुका हो पेड़, लेकिन अगर वो किसी को हाथ लगा लेती, छू लेती, तो उससे वो पेड़ क्या है, हरा भरा हो जाता और फल देने लगता था, ठीक है। तो बाद में पता चला कि जो वो स्त्रियों की मूर्तियां बनाई गई है, जो झूला झूलती हुई दिखाई गई है, वो कौन थी? शालभंजिका थी, ठीक है। इस मूर्ति का त्याग और तपस्या से कोई रिश्ता नहीं नजर आता था, ठीक है। अब कोई झूला झूल रही है तो वो त्याग तो कर ही नहीं रही है, वो तो आनंद में खुश हो रही है। लेकिन साहित्यिक परंपराओं के अध्ययन से वे समझ पाए कि संस्कृत भाषा में वर्जित वर्णित शालभंजिका की मूर्ति किसकी मूर्ति है? शालभंजिका की मूर्ति है।
और लोक परंपराओं के अनुसार ये माना जाता है कि इस स्त्री द्वारा छुए जाने से वृक्षों में फूल खिल उठते हैं और फल आने लगते हैं। ठीक है, अभी बताया मैंने, जो सालभंजिका है जिस भी पेड़ को छू लेती उससे क्या हो जाता है, उसका वो पेड़ हरा भरा हो जाता है और फूल आने लगते और फल देने लगते। ऐसा लगता है कि यह एक शुभ प्रतीक माना जाता है और इस कारण स्तूप के अलंकरण में अलंकरण में प्रयुक्त किया गया है। तो जो सालभंजिका की जो मूर्ति बनाई गई थी उसको इन्होंने बौद्ध धर्म में एक शुभ प्रतीक के रूप में माना गया और इस वजह से वहां पे स्तूप में उसको अलंकृत किया गया है। अब सालभंजिका की मूर्ति से पता चलता है कि जो लोग बौद्ध धर्म में आए उन्होंने बुद्ध पूर्व और बुद्ध धर्म से इतर दूसरे विश्वासों, प्रथाओं और धारणाओं से बुद्ध धर्म को समृद्ध किया है। कि जो बुद्ध धर्म है उसमें केवल बुद्ध की शिक्षाओं से संबंधित जानकारी नहीं है, उसमें बहुत सारी ऐसी भी चीज़ें हैं जिसमें जो और जो धर्म चल रहे थे उनमें जो अच्छाई जो थी उनको भी इन्होंने क्या है अडोप्ट किया है। ऐसा नहीं केवल उन्होंने अपना सब कुछ नया बनाया है, उन्होंने जो कुछ ऐसे थे जैसे अभी मैंने बताया सालभंजिका, जो सालभंजिका है वो कहाँ से ली गई है, वेदों से ली गई है और ये माना गया है कि ऐसा होता था। तो जो प्रतीक है वो कहाँ से लिए गए, बौद्ध धर्म के अलावा भी दूसरे धर्मों से लिए गए हैं। सांची की मूर्तियों में पाए गए कई प्रतीक या चिन्ह निश्चय ही इन्हीं परंपराओं से उभरे थे। ठीक है, सांची में भी कई ऐसे प्रतीक पाए गए हैं जो बौद्ध धर्म से रिलेटेड नहीं है, दूसरे धर्मों से रिलेटेड है। इतिहासकारों में एक शुरुआती इतिहासकार जिनका नाम था जेम्स फर्ग्यूसन ने सांची को वृक्ष और सर्प पूजा का केंद्र माना है। जो जेम्स फर्ग्यूसन है उन्होंने क्या है, जो सांची का स्तूप है उसको एक वृक्ष और सर्प पूजा का केंद्र माना है। ठीक है, उनको स्तूप तो माना ही है, लेकिन उनको ये कहा गया है कि ये जो स्पेशली ये किसके लिए था, वृक्ष और सर्प पूजा के लिए माना गया था। अब बात करते हैं महायान और क्या था, तो देखो क्या था, बुद्ध धर्म जिसको हम बौद्ध धर्म कहते हैं, इसकी दो शाखाएं विभाजित होती है गौतम बुद्ध की मृत्यु के बाद में, जिनमें एक थी महायान, दूसरी थी हीनयान। ठीक है, अब ये हीनयान और महायान कौन है उसके बारे में बात करें कि कौन से जो लोग हैं वो हीनयान कहलाता है, कौन से लोग महायान कहलाते हैं। ईसा की प्रथम सदी के बाद में बौद्ध अवधारणाओं और व्यवहार में बदलाव नजर आने लग गया। ठीक है, जब उनकी मृत्यु हो गई उसके बाद में बौद्ध संगति हुई, बौद्ध संगति के बाद में भी कुछ समय तक ठीक चलता रहा, लेकिन बाद में धीरे धीरे उनकी जो विचारधाराएं थी बौद्ध धर्म से रिलेटेड लोगों की, उनमें काफ़ी कुछ चेंजेस आने लग गया।
आरंभिक बौद्ध मत में निब्बान के लिए व्यक्तिगत प्रयास को विशेष महत्व दिया गया था। जो गौतम बुद्ध थे तो उन्होंने ये कहा था कि जो मोक्ष की प्राप्ति है, निब्बान की प्राप्ति है, वो अपने खुद के प्रयासों से ही संभव है। ठीक है, आप किसी और पे निर्भर नहीं कर सकते कि ये हमें मोक्ष की प्राप्ति करा देगा। मैं आपको मोक्ष की प्राप्ति नहीं करा सकता हूँ, करवा सकता हूँ क्या? नहीं करा सकता हूँ। मैं आपको अच्छे नंबरों से पास करवा सकता हूँ, लेकिन उसके लिए आपको खुद को भी तो प्रयास करना पड़ेगा, खुद को पढ़ना पड़ेगा। आप मेरे साथ जितना भी लेक्चर चल रहा है उतना उतनी देर तक बैठना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, जो नोट्स हैं उनको लिखना पड़ेगा, उनके बाद में रिवीजन करना पड़ेगा, तो उससे क्या है आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। लेकिन इसमें एक जरिए जरूर मैं बन गया, लेकिन पूरा जो कर्म है वो किसने किया है? आपने किया है। तो यही बात जो थे गौतम बुद्ध भी कहते थे, फल प्राप्त करने के लिए आप कर्म करते रहो। ठीक है, आपको जो निब्बान है वो आपके व्यक्तिगत कर्मों से ही प्राप्त हो सकता है। बुद्ध को भी एक मनुष्य समझा जाता था और उन्होंने व्यक्तिगत प्रयासों से ही प्रबोधन और निब्बान प्राप्त किया था। अभी मैंने बताया, ठीक है, बताया था ना, बुद्ध ने पहले एक अतिवादी जो विचारधारा थी उसका प्रयोग किया, बहुत ज़्यादा दुख दिए अपने शरीर को, उसके बाद में एक ध्यान लगाए, ध्यान लगाने के बाद में उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, मोक्ष की प्राप्ति हुई। तो ये उन्होंने खुद किया था, ठीक है। तो ये बात इन्होंने यहाँ पे वापस से रिपीट की है कि जो बुद्ध ने भी क्या है, ज्ञान की प्राप्ति के लिए, निब्बान के लिए खुद ही प्रयास किया था। लेकिन ये बात जो थी बौद्ध साहित्य में मानने के लिए, बुद्ध की मृत्यु के बाद में जो बौद्ध साहित्य जो थे या बौद्ध जो लोग थे वो ये मानते थे कि हाँ वो उनके खुद के प्रयास से अपन क्या है निब्बान प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन धीरे धीरे ये विचारधारा चेंज होने लग गई और वो क्या हुई, धीरे धीरे एक मुक्तिदाता की कल्पना उभरने लगी कि मुक्तिदाता की कल्पना यानी कि हमको कोई मुक्त करवा सकता है। यह विश्वास किया जाने लगा कि वे मुक्ति दिलवा सकते हैं। अभी मैंने आपको बताया कि जो बुद्ध थे वो उनको क्या माना है, एक इंसान माना है और उन्होंने अपनी खुद की मुक्ति के लिए खुद प्रयास किए थे। लेकिन बाद में धीरे धीरे लोग उनको क्या मानने लग गए, मुक्तिदाता मानने लग गए कि हमको मुक्ति कौन दिला सकता है, केवल और केवल गौतम बुद्ध दिला सकते हैं। साथ ही साथ बौद्धिस्ट की अवधारणा भी उभरने लगी और जो नई अवधारणा थी वो कौन सी थी, बोधिसत्व की अवधारणा थी। ठीक है, बोधिसत्वों को परम करुणा में जीव माना जाता है जो अपने सत्कार्यों से पुण्य कमाते हैं। ठीक है, बोधिसत्व कौन होते हैं, जो करुणा में जीव होते हैं, जो अपने सत्कार्यों से अपने पुण्य कमाते हैं। यानी जो इंसान, इंसानों की बात हो रही, पुण्य कर्म तो वही करते हैं ना, कर्मों का जो लेखा जोखा है उनका ही डिसाइड किया जा सकता है, जानवरों का तो पता नहीं कैसे करते होंगे। <coughs> तो यहाँ पे बोधिसत्वों में ये बताया गया है जो मनुष्य करुणा में होते हैं और सत्कार्य करते हैं, यानी अच्छे कार्य करते हैं, वो क्या कमाते हैं, पुण्य कमाते हैं। और इस पुण्य का प्रयोग दुनिया को दुखों में छोड़ देने के लिए और निब्बान प्राप्त करने के लिए नहीं करते। किस लिए करते? क्या करते हैं, पुण्य कमा लिया, पुण्य कमा के वो दुनिया को दुखों में छोड़ने के लिए और निब्बान प्राप्त करने के लिए ही नहीं करते, बल्कि दुनिया के लिए कुछ करने का लिए वो निब्बान प्राप्त करते हैं। यानी जो लोग हैं उनको सहायता प्रदान करने के लिए वो पुण्य कमाते हैं। बुद्ध और बोधिसत्वों की मूर्तियों की पूजा इस परंपरा का एक महत्वपूर्ण अंग बन गया। ठीक है, बुद्ध और बोधिसत्वों की जो मूर्तियों की जो पूजा की जाने लगी वो किनका एक महत्वपूर्ण अंग बन गया। ठीक है, दोबारा बताता हूं, बोधिसत्व कौन होते हैं? वे मनुष्य जो करुणा में होते हैं और अपने सत्कार्यों से पुण्य कमाते हैं। इनका पुण्य कमाने का मतलब केवल ये नहीं कि केवल निब्बान प्राप्त कर लिया जाए, निर्वाण प्राप्त कर लिया जाए। इनका पुण्य कमाने का मतलब ये था कि ये दूसरों की सहायता करे, दूसरों को मुक्ति का रास्ता प्रशस्त करे। इसी नई परंपरा को किस नाम से जाना लग गया? महायान के नाम से जाना जाने लग गया। और जो इन विश्वासों को अपनाने लगे, जो बुद्ध के जो पुराने विश्वास थे कि जो बौद्ध धर्म से निब्बान प्राप्त केवल खुद के प्रयासों से ही किया जा सकता है, तो वो तो क्या कहने लग गए, हीनयान। और जो ये कहने लग गए कि कोई मुक्तिदाता है जो हमें मुक्ति दिला सकता है, वो उस विचारधारा को जो मानने लग गए, वो क्या कहने लग गए, महायान। और जो बुद्ध के पुराने जो सिद्धांत थे, यानी मुक्ति केवल आप खुद दिला सकते हो अपने आप को, तो वो कौन कहने लग गए, हीनयान कहने लग गए। ठीक है, तो ये थी बुद्ध बौद्ध धर्म की दो अलग-अलग विचारधारा या दो अलग संप्रदाय। ठीक है, बौद्ध धर्म के अलावा भी कई धर्म ऐसे थे जो ये निर्वाण प्राप्त करने के लिए अपना जो भी कर सकते थे, तपस्या हो चाहे वो और किसी प्रकार से पूजा पाठ हो, वो प्रयास किया करते थे। उनमें थे महत्वपूर्ण वैष्णव, जो क्या होते हैं, हिंदू धर्म की परंपरा के अनुसार विष्णु को प्रमुख देवता मानते हैं। और दूसरे होते हैं शैव, यानी जो शिव को प्रमुख देवता मानते हैं। वैष्णव यानी जो विष्णु को अपना प्रमुख देवता मानते हैं, शैव यानी कि जो अपने शिव जी को प्रमुख देवता मानते हैं उनको शैव कहा जाता है। जो विष्णु जी को प्रमुख देवता मानते हैं उनको वैष्णव कहा जाता है। इसके अंतर्गत एक विशेष देवता की पूजा को खास महत्व दिया जाता था। जैसे नाम है वैसे ही वो क्या है, उसी देवता की पूजा करते थे। वैसे धर्म चाहे उनका दोनों का एक हो, लेकिन क्या है वो एक पर्टिकुलर देवता की पूजा पाठ किया करते थे। और इसी प्रकार से आराधना और उपासना आराधना में उपासना और ईश्वर के बीच रिश्ता प्रेम और समर्पण का रिश्ता माना जाता था, ठीक है। तो ये जो किसी विशेष देवता को अपना आराध्य मान के, आप में से भी बहुत सारे ऐसे होते होंगे कि किसी एक पर्टिकुलर देवता को या देवी को अपनी आराध्य मानते हैं और उनकी पूजा पाठ करते हैं, तो आपका और उन देवी देवताओं का जो रिलेशन है वो क्या कहलाता है, एक भक्ति कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है, भक्ति कहलाता है। अब बात करें मंदिरों का बनाने का तरीका, तो जो मंदिरों का बनाने के तरीके की बात करें तो शुरुआत की बात की जाए तो केवल जो मंदिर है वो इस तरीके से बनाए जाते थे, ठीक है। ये इसके ऊपर कोई वो नींव बनाई जाती थी, केवल चार दीवारें खड़ी कर दी गई, उसमें से एक छोटा सा रास्ता अंदर जाने के लिए बना दिया गया और जो बिल्कुल सेंटर पार्ट होता था वहां पे मूर्ति स्थापित की जाती थी, जिसको किस नाम से जानते थे, गर्भगृह के नाम से जानते थे। आज के टाइम पे हम लोग जिस तरीके के मंदिर देख रहे हैं उस टाइम के मंदिर नहीं हुआ करते दोस्त। जब मंदिर का जो स्थापत्य कला है उसकी शुरुआती बात की जाए, केवल चार दीवारें खड़ी कर दी जाती थी और उसके बीचों बीच में एक मूर्ति स्थापित की जाती थी। जो जगह होती थी उस जगह को गर्भगृह कहा जाता था। लेकिन समय के अनुसार इसमें काफ़ी कुछ चेंजेज आता है, मंदिरों का आकार भी बड़ा होने लग गया, उनके ऊपर भी काफ़ी सारी जो आकृतियां हैं वो बनाई जाने लगी, उनमें और भी बहुत सारा विस्तार किया जाने लगा। तो बात करें क्या क्या हुआ मंदिरों के बारे में, तो जिस समय सांची जैसी जगहों में स्तूप अपने विकसित रूप में आ गए थे, उसी समय देवी देवताओं की मूर्तियों को रखने के लिए सबसे पहले मंदिर भी बनाए गए थे, ठीक है। शुरू में मंदिर एक चौकोर कमरे के रूप में थे जिन्हें गर्भगृह कहा जाता था, ठीक है। अभी मैंने बताया केवल एक चौकोर कमरा होता था जिसको क्या कहते थे, गर्भगृह कहते थे। इनमें एक दरवाजा होता था जिससे उपासक मूर्ति की पूजा करने के लिए भीतर प्रविष्ट हो सकता था। ये जो है वो गेट है, यहाँ से जाओ और वहां पे पूजा पाठ करके वापस आ जाओ। तो ये क्या होता था, मंदिर होता था। फिर धीरे धीरे गर्भगृह के ऊपर एक ऊपर ढांचा बनाया गया जाने लगा जिसे शिखर कहने लगे, ठीक है। जो मंदिर है उसके ऊपर की तरफ जो बनाया जाता है, जो गुंबद हो चाहे शिखर हो, उसको अलग-अलग नाम से जानते हैं आज के टाइम पे, लेकिन उस समय उसको क्या कहते थे, शिखर कहा जाने लगा। ये स्टार्टिंग में नहीं बनता था, बाद में इनका विकास हुआ। मंदिर की दीवारों पर अक्सर भित्ति चित्र उत्कीर्ण किए जाने लगे। भित्ति चित्र का मतलब होता है दीवार पे जो चित्र बनाए जाते हैं, ठीक है। किसी भी दीवार पे जो चित्र बनाए जाते हैं, उत्कीर्ण किए जाते हैं, उनको भित्ति चित्र कहा जाता है, ठीक है। तो ये फिर बाद में मंदिर की दीवारों पे ये भित्ति चित्र भी बनाए जाने लगे। पहले चौकोर कमरा होता था, उसके बाद में उस पर शिखर बनाया जाने लग गया और भित्ति चित्रों का भी निर्माण किया जाने लग गया।
बाद में युगों में मंदिरों के स्थापत्य को काफी विकास किया गया। अब मंदिरों में विशाल सभा स्थल, ऊंची दीवारें, तोरण द्वार भी होता थे और पहाड़ियों को काट काट कर खोखला करके कृत्रिम गुफाएं भी बनाई गई। अभी मैंने कहा धीरे धीरे मंदिरों का काफी सारा विकास हुआ और अलग अलग शैलियों में मंदिरों का निर्माण किया गया। ये जो लास्ट वाला है कि पहाड़ियों को काट काट कर खोखला करके मंदिर बनाया गया था, उसमें से एक इंपॉर्टेंट मंदिर है वो जो आपके एग्जाम में भी पूछा जा सकता है कि वो मंदिर कौन सा है, तो वो है कैलाश मंदिर। और ये कहाँ का है? एलोरा, महाराष्ट्र में। कहाँ पर है? एलोरा, महाराष्ट्र में। तो इसमें क्या था कि जनरली आप देखते हो कोई भी मंदिर हो चाहे कोई भी कलाकृति हो, वो बनाई कहाँ से जाती है? बेस से बनाई जाती है, नीचे से फिर ऊपर उसका निर्माण किया जाता है। लेकिन यहाँ पे जो कैलाश मंदिर है ना, उसको यूनेस्को ने भी अपनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ले रखी है। वो क्यों ले रखा है कि उसका जो बनावट का जो तरीका है वो क्या है, बिल्कुल उल्टा है। इसमें जो पहाड़ी थी उसको ऊपर से काटना स्टार्ट किया था और उस पर जो भी निर्माण कार्य करने थे, जो उत्कीर्ण करना था, वो ऊपर से करते करते नीचे की तरफ आए थे और इस प्रकार से एक मंदिर का स्वरूप दिया गया था। वो एक यूनिक कला होती है, हर कोई नहीं बना सकता। इस वजह से यूनेस्को ने भी क्या है उसको अपनी सूची में स्थान दिया है। और ये कहाँ पर है? कैलाश मंदिर है एलोरा में। ठीक है, ठीक है। जो पहले जो कृत्रिम गुफाएं बनाई जाती थी वो अशोक के आदेश पे बनाई गई थी और वो आजीवक संप्रदाय के जो संत होते थे उनके रहने के लिए बनाई गई थी। और ये है कैलाश मंदिर जिसके बारे में मैंने अभी आपको बना बताया। और ये कब बना था? 8वीं शताब्दी में बनाया गया था। ठीक है। और ये किस देवता को समर्पित है? शिव को समर्पित है। ठीक है। तो मेरे को उम्मीद है आप लोगों को ये चैप्टर समझ में आया होगा। इसमें आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हो। ठीक है, थैंक यू.